स्वागत है आप सभी का यूपीटीटी हिंदी के इस प्लेटफॉर्म में। तो जैसा कि हमने पहले जो टेस्ट पेपर है, फुल टेस्ट पेपर, उसको हमने पहला पार्ट डिस्कस कर लिया था और उसमें हमने डिस्कस किया था संस्कृत तक के पोर्शन के लिए। अब शुरू करते हैं 91 क्वेश्चन से, जो कि मैथमेटिक्स का पार्ट है। तो चूँकि ये वीडियोज़ इसलिए भी अलग बनानी ज़रूरी हो गई क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा था और दूसरी चीज़ ये कि मैथमेटिक्स में पूरी तरह से आपको समझा के बनाना चाहता था, इसलिए। तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, एक सेकंड वेट करिए। आपका हम्म, आपका पहला प्रश्न है कि दो संख्याओं का गुणनफल 1280 है तथा मासापा 8 है, तो उनका लासापा क्या होगा? ठीक है, तो लासापा मासापा के लिए एक छोटा सा सूत्र है जो मैं यहाँ पर लिख के आपको बताना चाहूँगा। होता है एलसीएम, जिसको लासापा कहते हैं, ठीक है, उसमें अगर एचसीएफ यानी कि मासापा का गुणा करते हैं तो बराबर होता है ये पहली संख्या कोई भी गुणे दूसरी संख्या। फिर से एक बार सुन लेते हैं सभी लोग, मैं क्या बोला हूँ ध्यान से सुन लेते हैं सब लोग, ठीक है। मैं कह रहा हूँ कि मासापा में यदि लासापा का गुणा करते हैं तो वो होता है पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, ठीक है, संख्या, ठीक है। तो यानी कि दिया हुआ है गुणनफल, यानी कि पहली संख्या और दूसरी संख्या का गुणनफल यहाँ पर दिया गया है, यानी कि 1280 बराबर है, मासापा दिया गया है 8, लासापा आपसे पूछ रहा है तो लासापा लिख दीजिए। अब सीधा आपको भाग देना है, ये 8 इसके नीचे चला जाएगा, ठीक है, और भाग देंगे 8 के, एक बारी भाग देंगे 4 बचेगा, छः बारी भाग देंगे और शून्य उतर जाएगा, 180 will be the correct answer. तो ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आप ये फार्मूला जो मैंने यहाँ लिखा था, आशा करता हूँ कि आपने उतार लिया होगा, ठीक है। जिन लोगों ने फार्मूला नहीं उतारा वो वीडियोस को पॉज करके या बैक करके आप फार्मूला उतार लेंगे, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हम्म, अगला प्रश्न है आपका, वह न्यूनतम संख्या क्या है जिसे 12, 15, 20 या 54 से भाग देने पर प्रत्येक स्थिति में 4 शेष बचता है। तो बिल्कुल पहले तो घबराना नहीं है प्रश्न से, प्रश्न आराम से पढ़िए और उसके बाद इसको सॉल्व करने का तरीका हमसे सीखिए। आपसे कहा जा रहा है कि वह न्यूनतम संख्या क्या है जिसे इन इन संख्याओं से भाग दे रहे हैं और प्रत्येक स्थिति में आपका जो है 4 शेष बच रहा है, ठीक। तो सबसे पहले तो ये समझिए कि पूछना क्या चाह रहा है। पूछना ये चाह रहा है, लसापा जो होता है वो होता है आपका मिनिमम संख्या, यानी कि न्यूनतम संख्या, ठीक है। न्यूनतम संख्या को ही आपका लसापा कहते हैं।
कैसे कहते हैं अभी मैं वो विस्तृत पढ़ाऊंगा तो आपको जानकारी होगी। अभी बस इतना समझिए कि इसका जो नाम होता है वही होता है आपका लघुत्तम समापवर्त्य, ठीक है, और महत्तम समापवर्तक, ये दो नाम होता है लसप मसप का। तो न्यूनतम संख्या जब भी बतानी होती है तो एलसीएम बताया जाता है, यानी कि आपको एलसीएम निकालना है, ये आपको समझ में आ रहा है, ठीक है। लेकिन इसमें कह रहा है प्रत्येक स्थिति में चार बचे, तो एलसीएम का सीधा सा मतलब ऐसे समझ सकते हैं कि दी गई संख्याओं के पहाड़े में, ठीक है, दी गई संख्याओं के पहाड़े पढ़ने पर सबसे पहली ऐसी संख्या जो सबके पहाड़े में आ रही है वही एलसीएम होता है। सपोज करिए तीन और दो का एलसीएम निकालना है तो आप तीन का पहाड़ा पढ़ो, तीन का तीन या थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, या तीन एक कम तीन, तीन दूनी छः, ठीक है। और दो का पहाड़ा पढ़िए, दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो तीन छः, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर और टू थ्री ज़ा सिक्स। तो सिक्स will be the वो सिर्फ सिक्स will be the number, वो नंबर है सिक्स जो कि दोनों के पहाड़े में आ रहा है, तो तीन और दो का एलसीएम आपका छः हो जाएगा। यानी कि समझाने के लिए जो मैंने बोला है उसे ऐसे समझिए कि वह पहली संख्या जो दी गई संख्याओं के पहाड़े पढ़ने पर आती है, ठीक है, वह पहली संख्या आ तो आपकी बारह भी सकती है, ठीक है, बट पहली हमें लेनी है, इसीलिए न्यूनतम बोलता है, ठीक है। अब आगे चलिए समझते हैं। तो जैसा कि हमें यहाँ पर एलसीएम निकालना है, तो एलसीएम निकलता कैसे है, हम उन छात्रों के लिए, हम उन छात्रों को साथ लेकर के चलते हैं जिन्हें एलसीएम तक निकालना नहीं आता है, तो हम एलसीएम निकालेंगे। सबसे पहले हम बारह, पंद्रह, बीस और चौवन में सबसे पहले छोटी संख्या से भाग देते हैं, तो छोटी संख्या आपकी दो, दो से भाग देना शुरू करेंगे तो दो के छः बार में काटेगा बारह, पंद्रह को नहीं काटता है तो हूबहू उतर जाएगा, बीस को काटेगा तो दस उतरेगा और चौवन को काटेगा तो सत्ताईस उतरेगा, ठीक है। फिर दो से आप एक बारी भाग देंगे, तीन उतरेगा, पंद्रह का वैसे ही उतर जाएगा, कटेगा नहीं, दस का पाँच उतरेगा और सत्ताईस ऐसे ही उतर जाएगा, ठीक है। इससे बड़ी संख्या से आप भाग देंगे आप, तो आप भाग देंगे तीन से, तीन से तीन एक बार में कटेगा, पंद्रह पाँच बार में कटेगा, पाँच कटेगा नहीं उतर जाएगा और सत्ताईस जो है नौ बार में कटेगा। फिर से आप तीन से भाग देंगे, ठीक है, तो एक पाँच पाँच तीन, ठीक है। फिर से आप तीन से भाग देंगे तो तीन कट जाएगा, एक बचेगा, पाँच बचेगा, पाँच बचेगा और एक बचेगा, ठीक है। फिर से आप पाँच से भाग देंगे तो ये सब कुछ कट करके एक हो जाएगा, ठीक है। अब एलसीएम क्या होता है, ये दी गई संख्याएं जो इन्हें काटती हैं इन्हीं का गुणन जो है एलसीएम है। तो आप गुणा करेंगे दो दूना चार, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस, छत्तीस तिया एक सौ अठारह और एक सौ अठारह पच्चे पाँच सौ चालीस, सॉरी एक सौ आठ, एक सौ आठ होगा, छत्तीस एक सौ आठ पच्चे पाँच सौ चालीस, तो हमारा पाँच सौ चालीस नंबर आया। परंतु प्रश्न में क्या कह रहा है, मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ, ठीक है। प्रश्न में क्या कह रहा है कि प्रत्येक स्थिति में, अब ये वो संख्या है जिसे 12, 15, 20 या चौवन से भाग यदि देते हैं तो ये पूरी तरह से कट जाएगी, यानी कि उनके पहाड़े में आने वाली सबसे पहली संख्या है जो सारे के पहाड़े में आ रही है, ठीक।
परंतु यदि भाग देंगे तो पूरी तरह से कट जाएगी, क्योंकि एलसीएम है उनके पहाड़े में आ रही है तो कट जानी चाहिए, परंतु चार शेष बचता है तो क्या होगा, आंसर होगा 540 प्लस चार, यानी कि A option will be the correct answer. अगला प्रश्न है, त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज बना लीजिए, ट्रायंगल बनाया हमने, ठीक है, त्रिभुज ए बी सी में डी, पहले ए बी सी बनाइए, ए बी सी बनाया हमने, डी ई और एफ भुजाओं के मध्य बिंदु है, तो हमने मध्य बिंदु को मिला दिया, ठीक, मिला दिया हमने, और इसका नाम लिख दिया डी ई एफ, कुछ भी लिखिए कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो पूछ रहा है कि डी ई का क्षेत्रफल क्या होगा यदि ए बी सी बराबर 24, तो इसको लगाने का सबसे तरीका अच्छा ये है कि आप चित्र को ऑब्जर्व करिए, ठीक है। आपको पता है कि ये, ये, ये बी सी, ए सी, डी जो है वो ए सी का मध्य बिंदु है, बी सी का मध्य बिंदु जो है एफ है, और ए बी का मध्य बिंदु जो है ई है, ठीक। चूंकि वो उसके मिड पॉइंट्स है, मध्य बिंदु है, अतः ये जो चार ट्रायंगल बन रहे हैं वन टू थ्री एंड फोर, ये चारों ट्रायंगल आपस में इक्वल होंगे, बस ऐसे आप समझ लीजिए, ठीक है, प्रश्न को सॉल्व करने के लिए। तो यदि टोटल ए बी सी बराबर ट्वेंटी फोर, तो जो ये कलर्ड पोर्शन है जो मैंने कलर कर दिया है, ठीक है, इसका आपसे पूछ रहा है तो ये क्या होगा, twenty four by four equals to six square metre. B will be the correct answer. कह रहा है किसी वार्षिक प्रतिशत की दर से, दिया नहीं है, दर नहीं दिया है, किसी राशि का, राशि नहीं दी है, दस वर्षों का समय दिया हुआ है, दस वर्ष, साधारण ब्याज क्या होगा, जो जबकि ब्याज जो है मूलधन का दो बटे पाँच होगा, ठीक। सबसे पहले समझते हैं कि होता क्या है, साधारण ब्याज क्या होता है, साधारण ब्याज, ठीक, ऐसे समझ लीजिए जब बैंक में आप अपने पैसे जमा करते हो ना तो आपको साधारण ब्याज मिलता है, ऐसे समझ लीजिए जब बैंक में आप अपने पैसे जमा करते हो तो साधारण ब्याज मिलता है, लेकिन जब बैंक से आप उधार लेते हो ना तो चक्रवृद्धि ब्याज से लेते हैं, बस ऐसे समझ लीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले साधारण ब्याज क्या होता है, साधारण ब्याज में ब्याज क्या होता है, मूलधन, मूलधन क्या होता है, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल अमाउंट पी, ठीक है, रेट यानी कि दर आर, और समय यानी कि टी डिवाइडेड बाई हंड्रेड, यानी कि जितना पैसा जमा कर रहे हो उसे बोलते हैं मूलधन। दर क्या बोलते हैं, जितने, जैसे सौ रुपये पे आपको दस रुपया मिल रहा है, ठीक है, तो दर वो हो गई कि दस रुपया वार्षिक, वर्ष भर में सौ रुपये पे आपको दस रुपया देगा बैंक आपका, तो दर वो हो गई। समय क्या है, एक वर्ष, दो वर्ष, कितने साल के लिए जमा कर रहे हो, ढाई वर्ष, तीन महीने, जिस लिए भी जमा कर रहे हो, जितने समय के लिए भी, वो वर्ष होता है। यूजुअली प्रायः वर्ष को आपका साल भर में लिया जाता है। अगर महीने में लेंगे आप, जैसे मान लीजिए तीन महीने दिया हुआ है तो तीन बटा बारह करके उसको साल में बदलना पड़ेगा, ठीक है, यानी कि एक बटा चार वर्ष, इस तरीके से। तो सबसे पहली चीज़ कि दर जो होती है वो प्रतिशत में आपकी दी होती है, वार्षिक लिखा होता है, ठीक है, उसके साथ में, ठीक, उसके बाद जैसे ये लिखा हुआ है वार्षिक प्रतिशत की दर, देखिए लिखा हुआ है। दूसरा है आपका समय, समय जो होता है वो हमेशा वर्ष में गिवन होता है। मूलधन जो होता है वो आपका मूल अमाउंट है जो आपकी जमा कर रहे हो, ठीक।
ब्याज क्या होता है? जो भी उस पर आप इंटरेस्ट साल भर में सूद पा रहे हो, ऐसा समझ लो, जो भी आप सूद पा रहे हो, जो भी इंटरेस्ट पा रहे हो, होता है ब्याज, ठीक। अब यदि मूलधन में ब्याज को जोड़ दिया जाता है तो यह आपका मिश्र धन बनता है, जिसको इंग्लिश में अमाउंट या ए से दिखाते हैं, ठीक है। ये हो गई बेसिक थ्योरीज। अब इसको नोट कर लिया होगा आप लोगों ने, मैं आशा करता हूँ, ठीक है। अब हम लोग इस क्वेश्चन को करते हैं। चलिए, तो कह रहा है किसी साधारण ब्याज की दर दस वर्ष का, तो जो फार्मूला लिखा था P R T by hundred S I के बराबर है। पी क्या है हमें नहीं पता, तो पी को पी लिख दीजिए। आर आपका नहीं पता है हमें, आर को आर लिख दीजिए। टी हमें पता है दस वर्ष बटा सौ बराबर होगा एस I, S I यानी कि सिंपल इंटरेस्ट या ब्याज कितनी है, तो मूलधन का दो बटा पाँच, तो मूलधन को हमने पी लिया है तो उसको ले लेंगे दो बटा पाँच पी, ठीक है। इसे कटपिट जब करेंगे तो आप कट कैसे करेंगे ये भी बता दे रहा हूँ। जीरो से जीरो कटता है, ठीक है, पाँच का पहाड़ा पड़ेगा तो दो बार में कट जाएगा, ठीक है। और ये दो जो है ये तिर्यक गुणा हो जाता है, यानी कि तिरछा गुणा होता है, तो ये हो जाएगा पी से पी कट जाएगा, तो आर बराबर क्या बच गया, चार परसेंट ईयरली, ठीक है। तो option A will be the correct answer. Next आता है आपका कि चार सौ रुपये की राशि है, चार वर्ष में चार सौ अस्सी हो जाती है, यानी कि ब्याज कितना परसेंट, कितना रुपये है, अस्सी रुपये है, ठीक है। ये आपको दिखना चाहिए कि चार सौ रुपये की राशि है, चार वर्ष में चार सौ अस्सी हो जाती है, यानी कि ब्याज कितना मिला, अस्सी रुपये। यदि ब्याज की दर दो परसेंट बढ़ा दी जाए, अब कह रहा है कि दो परसेंट जितना इंटरेस्ट लग रहा था जो हमें पता नहीं है, उस पर दो परसेंट और इंक्रीज कर दिया गया, तो नया मिश्र धन बताइए। मैंने मिश्र धन अभी आपको समझाया कि यदि मूलधन जो कि पैसा जमा कर रहे हो उसमें अगर मिलने वाली ब्याज को जोड़ दिया जाता है तो वो अमाउंट मिश्र धन कहलाता है। चलिए क्वेश्चन करते हैं, सबसे पहली बार करते हैं कि S I is equals to P R T by hundred पहले के लिए लगाएंगे, चार वर्ष में यानी कि चार, टी बराबर चार, आर हमें पता नहीं है, पी हमें पता है चार सौ रुपये बटा हंड्रेड is equals to चार सौ अस्सी, यानी कि ब्याज कितना हुआ अस्सी रुपये, आपको अभी मैंने बताया। तो ब्याज बराबर इतने पे लगा देते हैं, ठीक है, चलिए लगाते हैं। <clears throat> आठ पच्चीस चालीस, पाँच बार में अस्सी का पहाड़ा पढ़ोगे तो चार सौ से कट जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप इसको काटोगे बीस बार में, इसको काटोगे पाँच बार में, तो आर आ गया आपका फाइव परसेंट ईयरली या पाँच परसेंट वार्षिक, ठीक है। आप इसको हिंदी में अगर मूलधन गुणे दर गुणे समय लिखना चाहते हो तो आप उसको वो लिखो, ठीक है। बिल्कुल भी हेजिटेट या परेशान मत हो कि मैंने पीआरटी क्यों लिख दिया है, क्योंकि ये ईजी होता है लिखना। जब आप यूजुअली क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपको भी लगेगा कि पीआरटी लिखना थोड़ा ईजी है, ठीक है। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे क्या बढ़ते हैं कि अब तो रेट हमें पता चल चुका है, ठीक है। अब रेट पता चलने का सबसे मज़ेदार चीज़ ये है कि हम अपने प्रश्न को बहुत आसानी से सॉल्व कर लेंगे। अब ब्याज की दर दो परसेंट बढ़ा दिया तो पाँच परसेंट से कितनी हो गई ब्याज की दर, सात परसेंट हो गई। मूलधन कितना है, चार सौ रुपये ही रहेगा, और समय कितना है, चार, जो है वो वैसा ही लिख देंगे, ठीक है। डिवाइड बाई हंड्रेड, सौ से चार चौके सोलह, सोलह सत्ते।
एक सौ बारह, ठीक, एक सौ बारह ये और चार सौ रुपये मूलधन पे जोड़ देंगे तो चार सौ धन एक सौ बारह पाँच सौ बारह, C option will be the correct answer, ठीक है। तो चलिए अब आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, ए तथा बी किसी काम को क्रमशः नौ दिन तथा अठारह दिन में खत्म करते हैं। बहुत ध्यान देना है इस प्रश्न पे, इस प्रश्न पे बहुत ध्यान देना है। इसमें यहाँ पे लिख रहा हूँ दिन गुणे कार्य क्षमता बराबर कुल काम। इस, इसको कहीं आप लिख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। दिन गुणे कार्य क्षमता, कार्य क्षमता मतलब मान लीजिए कि दो लड्डू एक दिन में खाता है, ठीक, टोटल दिन दिया हुआ है चार, दो लड्डू एक दिन में खाता है, टोटल दिन दिया हुआ है चार, तो चार दूनी आठ, यानी कि लड्डू कितने हैं आठ। समझ में आ रहा है आपको? यही ये टोटल फंडा इसका यही है कि कितना दिन है, कार्य क्षमता किस कितनी है, यानी कि एक दिन में कितना काम कर रहा है, एफिशिएंसी कितनी है, तो बराबर हो जाएगा कुल काम। हमें क्या टारगेट होता है कि हम कुल काम निकालें और फिर वन डे वर्क निकालें, ठीक है। आपने अभी तक one, one by nine, one by twelve करके, वन बाई एटीन करके इस सवाल को सॉल्व किया होगा। मैं आपको दूसरे तरीके से सॉल्व करता हूँ जिसमें वन बाई का कोई फंडा नहीं, आपका टाइम नहीं लगेगा, ठीक है, बट थोड़ा सा कंसंट्रेशन ज़्यादा लगेगा, इसको आप बहुत बहुत ध्यान से प्रिसाइजली आप इसको देखिएगा। चलिए, ए जो है वो नौ दिन में करता है, तो यहाँ पर मैं डे लिख रहा हूँ, ठीक, और बी जो है वो एटीन डे में करता है, ठीक है। मैंने एक बॉक्स बना करके दोनों का काम डे में दिखा दिया। अब यहाँ हम दिखाएंगे कुल work, total work, T work, यानी कि टोटल वर्क। टोटल वर्क क्या है, और ये होगा one day work, one day work यानी कि क्षमता, कार्य क्षमता, ये वाला। टोटल वर्क क्या कह रहा है, टोटल वर्क होगा इन दोनों का एलसीएम। तो नौ और अट्ठारह का एलसीएम लेंगे तो मैंने अभी बताया कि जो दोनों के पहाड़े में सबसे पहले आएगा वही एलसीएम होता है। तो नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह के पहाड़े में भी आ रहा है, नौ के पहाड़े में भी आ रहा है, तो टोटल वर्क हो गया एटीन। ये याद रख लो बच्चों, टोटल वर्क आपका क्या हो गया एटीन, ठीक है। इसमें जरा सा भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। टोटल वर्क आपका हो गया एटीन, ठीक। अब आप देखोगे कि ये नौ दिन लेता है, ठीक है, और टोटल काम अट्ठारह है। ऐसे समझिए, नौ दिन लेता है और टोटल काम करना कितना है अट्ठारह, यानी कि पर डे कितना काम करेगा, दो काम करेगा। पर डे कितना काम करेगा, दो काम करेगा, तेजी से कर रहा है। ये अट्ठारह दिन लेता है, यानी कि पर डे कितना काम करेगा, एक काम करेगा। यानी कि अब इन दोनों को अगर जोड़ा जाए तो एक दिन में ये दोनों मिला के कितना काम कर रहे हैं, तीन काम कर रहे हैं, ठीक। चलिए, अब प्रश्न कहता है वे साथ साथ काम करते हैं, काम करना शुरू कर दिया भाई, लेकिन काम खत्म होने के तीन दिन पहले एक काम छोड़ देता है। काम अगर साथ साथ करते रहते तो तीन छक्के अठारह, छह दिन में काम खत्म हो जाता, ठीक है। लेकिन काम कितने दिन पहले छोड़ दिया, तीन दिन पहले ए ने काम छोड़ दिया, ठीक है, तीन दिन पहले काम छोड़ दिया।
यानी कि इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, जब सोचने का तरीका बता रहा हूं। आप ऐसे सोचो कि अगर उसने तीन दिन काम किया होता, अगर उसने तीन दिन काम किया होता तो चूंकि दो काम करता है, यहां से देखिए दो काम करता है एक दिन में, और तीन दिन वो काम किया होता तो छह काम करता। वो तीन दिन में कितना काम करता, छह काम करता। तो आप ऐसा कर लो ना कि आप जो काम दिया हुआ है टोटल, ये जो एटीन है, आप ऐसा सोच लो कि वो काम करेगा, ठीक है, अपने मन से सोच लो कि वो काम करेगा और तीन दिन आप उससे काम करवाओ। बस करो क्या कि उसके तीन दिन का काम यहाँ पर ऐड कर दो, तो अट्ठारह से ये जो है छः ऐड कर दोगे चौबीस हो जाएगा। यानी कि अब टोटल काम सोच लो चौबीस है, सपोज कर लो, ठीक है। मैं दूसरे तरीके से भी आपको समझा सकता हूँ, बट एक बार आप थिंकिंग डेवलप करिए इस चीज़ की। अभी टोटल काम क्या हो गया चौबीस। अब इन दोनों को जैसे काम कर रहे थे वैसे काम करा दो, चौबीस दिन के लिए काम करा दो। तो एक दिन में करते हैं ये तीन काम, तो चौबीस काम करने के लिए कितना दिन लेंगे, सॉरी हम्म एक दिन में करते हैं तीन काम, तो चौबीस काम करने के लिए कितना दिन लेंगे, आठ दिन, ऐसे सोचो, ठीक है। तो we B will be the correct answer. एक बारी मैं पूरी चीज़ें रिवाइज कर देता हूं आपको। ये ये क्वेश्चन आपका कैसे हो रहा था, सिंपली इसमें करना यह है कि दिन, कार्य क्षमता और कुल काम, इसी पे फोकस करना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जितना दिया हुआ है ए और बी का ये दिया हुआ है, तो ए और बी का दिन लिख लेंगे नौ और अट्ठारह, ठीक है। वहां से आप उसका टोटल वर्क निकाल लोगे जो कि अट्ठारह टोटल वर्क आया, ठीक। लेकिन चूंकि काम तीन दिन पहले छोड़ने की बात हो रही है और आपको पता नहीं है कि काम कितने दिन तक चल रहा है, ठीक, तो आप क्या करो कि जितने दिन ए वन डे वर्क जितना आ रहा है, यानी कि एक दिन में ए जितना काम कर रहा है, यानी कि दो काम, इसके हिसाब से उसको तीन दिन काम कराओ, ठीक है। और उस तीन दिन के काम को चुपचाप जो टोटल वर्क दिया हुआ है, जो टोटल काम दिया हुआ है उसमें ऐड कर दो, यानी कि चौबीस काम हो गया, ठीक है। और जो ए और बी है उनको अब आप नॉर्मली काम करा दो कि तीन काम एक दिन में कर रहे हैं, टोटल काम मान लीजिए चौबीस है तो चौबीस आठ तरीके चौबीस या एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, तो आपके सिंपली आंसर आ गया आठ, आठ दिन, ठीक है। इस पे प्रैक्टिस कर लीजिए, जो मैंने तरीका बताया है दिन गुणे कार्यक्षमता और काम, इस पर आपको जहां से भी क्वेश्चन मिलता है आप प्रैक्टिस कर लीजिए। यदि आपको क्वेश्चन नहीं मिल पाते हैं, ठीक है, आपके पास कोई ऐसी बुक नहीं है, तो आप मुझे बोलिए, मैं आपको पीडीएफ या किसी फॉर्म में बुक के कुछ क्वेश्चंस इस पर बेस्ड प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको अवेलेबल करा दूंगा, ठीक है। अगले प्रश्न के लिए और आते हैं। ये भी एक ट्रिकी प्रश्न है जो कि मैं मैं तो ये कह सकता हूँ कि UPSC के सीसैट तक के पोर्शन में ये पूछा जा सकता है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। कह रहा है कि किसी संख्या को आठ सौ निन्यानवे से, संख्या मालूम नहीं है हमें, लेकिन आठ सौ निन्यानवे से जब भाग देते हैं तो तिरसठ बचता है। कितना बचता है? सिक्सटी थ्री, ठीक। यदि उस संख्या को ट्वेंटी नाइन से भाग दें तो क्या बचेगा, ठीक है। तो <clears throat> हमें तो एक तो संख्या नहीं मालूम थी, उसके बाद हमने भाग दे दिया, मान लीजिए सपोज करिए संख्या कुछ एट नाइन नाइन से भाग दे दिया, भाग देने के बाद सिक्सटी थ्री शेष बचा। तो अभी आप परेशान हैं कि भागफल तो पता नहीं है कि मैं गुणा करके और जोड़ के निकालूं, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर भागफल पता होता यानी कि रिजल्ट पता होता, रिजल्ट में इसका गुणा करते और जितना रिमाइंडर होता है यानी कि शेषफल होता है उसको जोड़ते तो संख्या मिलती, संख्या हमें पता नहीं है तो आप परेशान रहेंगे, माथा पच्ची करेंगे, बड़ी सी कैलकुलेशन करेंगे। बड़ा सिंपल सा ट्रिक है इसका, आप बस समझ लीजिए इसका सिंपल सा ट्रिक क्या है। कह रहा है कि तिरसठ शेष बचता है, ठीक है, अब उस संख्या को उनतीस से भाग देना है तो जितना शेष बचता है उसको उनतीस से आप भाग दे दीजिए। उनतीस का दुना करेंगे फिफ्टी एट आएगा, फिफ्टी एट के बाद इसमें फाइव रिमाइंडर बच रहा है तो यही रिमाइंडर होगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को कहीं टिक लगा के नोट कर लीजिए, बहुत ही ईजी क्वेश्चन होता है, बिना दिमाग लगाए क्वेश्चन बन जाता है। अगला है एक टैंक एक चौथाई भाग, एक टैंक बना लो भैया, उसको चार पार्ट में डिवाइड कर लो, ठीक है, one two three four equal part है, चारों पार्ट बराबर है। कह रहा है एक चौथाई भाग, ये जो नीचे वाला भाग है 135 लीटर पानी है इसमें। तो पहले तो बता दो पूरे टैंक में कितना पानी होगा, तो 135 मल्टीप्लाइड बाई फोर, थर्टी फाइव का दो बार गुणा करो सत्तर दूनी एक सौ चालीस और ये चार सौ चालीस, चार सौ पाँच सौ चालीस हो गया, ठीक है। टोटल कितना हो गया पाँच सौ चालीस, सौ का चार, मतलब आप मल्टीप्लिकेशन करके देख लेना, मल्टीप्लिकेशन तो नहीं मैं यहाँ कराऊंगा, ठीक है। टोटल 540 लीटर जो है पानी हो गया, ठीक। आपकी कैलकुलेशन अच्छी होनी चाहिए। आ, मैं जिन दोस्तों को टेबल्स नहीं याद है मैं उनसे कहना चाहूँगा कि अगर आपको कैलकुलेशन फास्ट करनी है किसी भी एग्जाम के लिए तो प्लीज़ टेबल याद कर लीजिए आप लोग आप लोग फ्रैक्शन याद कर लीजिए, जैसे परसेंटेज में वन बाई वन इसको one denotes as in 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 percentage hundred percent, like one by two denotes as fifty percent, one by three denotes as thirty three one by three percent, one by nine denotes as eleven one by nine percent. तो ये फ्रैक्शन जो आपको याद होने चाहिए। ये मैं इसको डायरेक्टली बोलूँगा, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, आप इस फ्रैक्शन को याद करिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं कि अभी टोटल कितना हो गया, टोटल हमारे आ गया 540 लीटर पानी आ गया। कह रहे यदि टैंक में 180 लीटर पानी भरा हो तो कितना भाग भरा हुआ है, तो भाग 180 लीटर भरा है, कितना भरा है 180 लीटर पानी भरा हुआ है, ठीक है, 180 लीटर पानी भरा हुआ है। अब हमें क्या करना है कि कितना भाग भरा हुआ है, तो कुल भाग कुल पानी बटा भरा हुआ भाग, तो कुल पानी कितना है 180 लीटर भरा है, और सॉरी भरा हुआ कितना है 180 लीटर, और कुल पानी कितना आएगा 540 लीटर। अठारह का तीन बारी टेबल पढ़ोगे तो अठारह तीन चौवन, one by three will be the answer, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, एक व्यक्ति अपनी आय का एक बटा चार भाग भोजन पर, तो वन बाई फोर लिख लो, भोजन पर इन्वेस्ट कर दिया, टू बाई थ्री मकान पर, टू बाई थ्री मकान पर, तथा शेष, तो शेष किसका, पहले तो आप आय मानो कितनी है, पहले हम लोग स्टार्टिंग में जब छोटे बचपन में वन एक्स मानते थे या कुछ और मानते थे, अभी आप समझो कि उसकी आय वन है, क्या है वन, तो वन का वन बाई फोर वो इन्वेस्ट कर दे रहा है और टू बाई थ्री इन्वेस्ट कर दे रहा है, तो इन दोनों को पहले जोड़ लो, एलसीएम लेंगे, जो पहली बार पहाड़ में आएगा तो बारह, चार का तीन, तीन का चार, दोनों पहाड़े में आ रहा है, ठीक है, पहली बार आ रहा है, पहली बार मतलब जितना जल्दी से जल्दी आ जाए, ठीक है, दोनों, तो आप तीन आठ ठीक है, ग्यारह बटा बारह। टोटल एक्सपेंड कितना कर दिया, ग्यारह बटा बारह, यानी कि बारह रुपये मिल रहा है तो ग्यारह रुपये एक्सपेंड कर दिया, बचे कितने, तो एक बटा बारह बच गया। खुद से सोच लो, या तो वन में से रिड्यूस करके निकालो अब बैठ के बच्चों की तरह से, या तो खुद से सोच लो कि बारह रुपये है, ग्यारह रुपये इन्वेस्ट कर दिया तो बचा कितना, एक, एक रुपये बचा, लेकिन कितने में से बचा, बारह में से, तो वन बाई बारह इसको आप डिनोट करोगे, वन बाई बारह बचा, तो वन बाई बारह जो है, वन बाई ट्वेल्व जो है वो सिक्स थर्टी दे रहा है, छः सौ तीस रुपये दे रहा है एक बटा बारह का दाम। तो आपसे पूछ रहा है कि मकान का किराया ज्ञात करो, तो मल्टीप्लीकेशन कर दिए, बारह का शून्य का बारह छत्तीस के छः आ जाएगा, तीन का बारह छक्के बहत्तर और तीन पचहत्तर, ठीक है। अब मकान किराए का पूछा है तो पचहत्तर साठ में दो बटा तीन मकान किराए पर जो है आपका एक्सपेंड करता है, तो multiplied by two by three, ठीक है, पच्चीस बीस मल्टीप्लाइड बाई टू पचास चालीस, तो A will be the correct answer, ठीक है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। कुछ नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है, बिल्कुल आसान सा प्रश्न है। आप पहले तो मैथमेटिक्स को हवा मत बनाइए, ठीक है। बहुत सारे कमेंट आए कि सर मैथमेटिक्स का सर प्रॉपर सोल्यूशन दीजिएगा, ऑप्शंस में मत दीजिएगा, तो ठीक है, मैं एक बार फिर समझा रहा हूँ। एक बटा चार आपका भोजन पर खर्चा हो रहा है, ठीक है, एक बटा चार आपका भोजन पर खर्चा हो रहा है, दो बटा तीन मकान किराए पर खर्चा हो रहा है। तो पहले इन दोनों को जोड़ लो, तो आपका जोड़ने पर आ जा रहा है one by eleven by twelve, यानी कि ग्यारह बारह में से ग्यारह भाग इन्हीं पर खर्चा कर दे रहा है, तो बच कितना रहा है, एक बटा बारह। तो वही तो शेष आय है जो बच रही है, एक बटा बारह ही छः सौ तीस है, छः सौ तीस है, तो कुल आय आपकी पता चल जाती है मल्टीप्लाई करने के बाद, ठीक है। अब पूछ रहा है कि मकान किराए में कितना है, तो जितना आ रहा है उसका दो बटा तीन भाग मकान किराए में, तो पचास चालीस आपका आंसर आ रहा है। अगला प्रश्न है, बहुत ही सुंदर प्रश्न, बहुत सुंदर, एकदम जबरदस्त, इतना खूबसूरत, इतना खूबसूरत कि पूछो ना, एकदम खुश है। देखो कह रहा है कि ध्यान से समझिए, root over thirty plus root over thirty plus root over thirty plus infinite, ठीक है। अब जोड़ते रह जाओगे तो बच्चा ये तीस के आसपास आंसर तुम्हारा आएगा, तीस नहीं मतलब कुछ आ जाएगा, पाँच पच्चीस पच्चीस, पाँच से प्लस आएगा आंसर। तो जोड़ते रह जाओगे, जुड़ेगा कभी है नहीं तुम्हारा। ध्यान से ऑब्जर्व करना है। पहले तो इसको मान लो, सपोज करो ये वाई है, क्या है, वाई है, ठीक। तो अगर आप कुछ समय के लिए ये इतने को अपने अंगुली से ढक लें, ये प्लस तक अपने अंगुली से अगर ढक लोगे तो आपको फिर ये वाई ही दिखेगा, ये जो पीछे का पोर्शन है ये भी आपको वाई ही दिखेगा, ठीक है ना, दिख रहा है ना, यही तो इसमें जादू है। बस चलिए यहीं से पूरा प्रश्न सॉल्व हो जाएगा। आइए चलिए, तो हम करते हैं कि y is equals to root over thirty plus root over thirty plus root over thirty plus infinite, ठीक। अब हमें दिख रहा है कि इतना पोर्शन भी हमें y ही दिख रहा है, बहुत सारे लोग देख रहे हैं। तो आप देखोगे रूट ओवर थर्टी प्लस, अब इसको भी आप y लिख सकते हो, लिख सकते हो ना, ठीक है। यानी कि y is equals to thirty plus sorry y is equals to root over thirty plus y। अब आप दोनों पक्ष का स्क्वायर कर दीजिए, ठीक है, वर्ग कर दीजिए, तो आ जाएगा y square Is equals to thirty plus y. बस अब ये एक द्विघात समीकरण बन चुका है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में क्या होता है बता दे रहा हूँ, y square minus thirty minus y is equals to zero. करते क्या है, जो बीच का, sorry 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 एक सेकेंड, हाँ, y square minus y minus thirty is equals to zero, इसको इधर पक्षांतर करते हैं, साइड चेंज करेंगे तो निगेटिव हो जाता है, ठीक है, तो निगेटिव करके मैंने लिख दिया। अब करेंगे क्या, समझिए कि कोई ये जो है किन्हीं ऐसी दो संख्याओं का जोड़ है जिसमें कि माइनस वाई बच रहा है, यानी कि जैसे दो में से तीन घटा दो, सॉरी तीन में से दो घटा दो, तीन में से दो घटाओगे तो क्या बचेगा, एक बचेगा ना, तो वही है, समझ लीजिए कि मतलब तीन वाई में से दो वाई घटा रहे हैं तो एक वाई बच रहा है, ये कुछ वैसा ही है, ठीक। लेकिन मल्टीप्लीकेशन करने पे थर्टी आना चाहिए, यानी कि तीन का दो में मल्टीप्लीकेशन करो छः आएगा, तो कभी वो तो आएगा नहीं थर्टी, तो किसका मल्टीप्लीकेशन पर छः आएगा, छः और पाँच का करो तो छः ले लो, y square minus six x plus five y, sorry y है, five y minus thirty is equals to zero. अब देखिए आप एक चीज़ देखिए कि दोनों वाई में डील कर रहे हैं, इसमें से इसको घटाओगे तो छः में से पाँच घटाओगे एक आएगा और निगेटिव का साइन लग जाएगा क्योंकि ये बड़ा है, ठीक है, तो माइनस वाई यहाँ पर बच रहा है और ये माइनस थर्टी जो कि यहाँ पे दिया हुआ है उसको वैसा ही लिख लिया हमने, ठीक है। तो अब हम देखेंगे इसमें से कॉमन लेना सीखेंगे, y को कॉमन लेंगे क्योंकि दोनों के पास y है, सिक्स तो एक के पास है, तो y दोनों के पास है तो y कॉमन ले लोगे तो इसमें बचेगा y माइनस सिक्स, और इन दोनों में कॉमन लेंगे, आप क्या कॉमन लेंगे, आप कॉमन लेंगे प्लस फाइव कॉमन लेंगे, ये प्लस फाइव कॉमन लोगे, फाइव कॉमन लोगे तो क्या बचेगा, y minus six is equals to zero. आप देख रहे हो कि y माइनस सिक्स दोनों के पास है तो y माइनस सिक्स को अलग कर लो और ये जो y प्लस फाइव है इसको आप अलग कर लो, y plus five is equals to zero. अब अगर बारी बारी पक्षांतर किया जाए, सपोज करिए इसमें से कोई एक तो जीरो होना चाहिए ना, ये नंबर एक या नंबर दो में से कोई एक जीरो होना चाहिए तभी तो गुणा करने पे जीरो आएगा। तो सपोज करिए अगर y माइनस सिक्स बराबर जीरो है तो y बराबर छः आ जाएगा, ठीक है, और अगर y प्लस फाइव बराबर जीरो है तो y बराबर माइनस फाइव हो जाएगा, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, इसमें ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, ठीक। तो ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, ऑप्शन में दिया हुआ है y बराबर सिक्स, तो C will be the correct answer. आशा करता हूँ कि आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी, ठीक है। इसको आप नोट कर लिया करिए जब मैं लिखूँ। अब मैं इसको डिलीट करके आगे की ओर चल रहा हूँ, ठीक है। अ, अगले प्रश्न की ओर आते हैं। आयत की लंबाई उसके चौड़ाई की दो गुनी है, ठीक है। पहले तो एक आयत बनाई, आयत क्या होता है, जिसकी लंबाई बड़ी कर लो, चौड़ाई छोटी कर लो, इसको आयत के लिए, ठीक है। लंबाई चौड़ाई अपने हिसाब से चूज कर लेना कौन सी है। तो कह रहा है कि चौड़ाई की दुगुनी है, अगर चौड़ाई बेचारी एक्स है तो ये क्या होगी, टू एक्स होगी, समझ लीजिए। क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है, बत्तीस सौ। तो क्षेत्रफल होता क्या है, लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, एल इंटू बी होता है क्षेत्रफल। तो two x multiplied by x is equals to thirty two hundred, तो ये हो गया two x square is equals to thirty two hundred. Two से इसको काटोगे तो आ जाएगा सोलह सौ। अब ये स्क्वायर है, इसको भी स्क्वायर बनाना पड़ेगा, तो फोर्टी मल्टीप्लाइड बाई फोर्टी यानी कि x is equals to forty.
आपसे जो भी ऑप्शन पूछा है, चौड़ाई पूछी है, चौड़ाई का मान एक्स है तो एक्स का मान दे दिया। अगर आपसे लंबाई पूछता तो आप एट्टी लगाते, ठीक है। Option B will was the correct answer. अब नेक्स्ट आते हैं वृत्ताकार मार्ग की बाह्य। पहले वृत्ताकार मार्ग बताओ, ये वृत्त है बेटा, ठीक है, ये बच्चों ये वृत्त है, दो वृत्त है क्योंकि एक आंतरिक है एक बाह्य है। इनकी परिधियों का अनुपात तेईस अनुपात बाईस है। ये पहले बताओ परिधि क्या होती है, ये है परिधि आपकी, इसको बोलते हैं सरकमफ्रेंस या परिधि, ठीक है, जिसकी आपके केंद्र से दूरी बराबर होती है, इसी को परिधि कहते हैं, ठीक। अरे साइकिल का टायर जो है ना, सपोज कर लो कि वो परिधि है तुम्हारे आ, आ, उसकी जो भी व्हील है उसकी परिधि है वो, ठीक है। तो <clears throat> इसका अनुपात कह रहा है twenty three is to twenty four, तो परिधि का होता है टू पाई आर, वैल्यू कितनी होती है टू पाई आर. तो आपको पता है कि अगर दो लोग का अनुपात निकालोगे जिसमें टू पाई आर वन और are to है तो केवल आर वन are to बचेगा, यानी कि किसका, ये रेडियस या त्रिज्या का रेशियो दिया हुआ है, यानी कि आर वन अगर बड़ी त्रिज्या मानी जाए और are to अगर छोटी मानी जाए तो उसको लिखेंगे तेईस बटा बाईस। यदि मार्ग की चौड़ाई पाँच सेंटीमीटर हो, ये जो बीच का दे रहा है ना बेटा, ये जो बच्चों दे रहा है दोस्तों दे रहा है ये पाँच सेंटीमीटर, ये आपका क्या है <clears throat> मार्ग की चौड़ाई है। तो आप इसको जरा कंसीडर करिए ध्यान से। रेशियो है, रेशियो का मतलब क्या होता है कि जो भी कॉमन है वो ऊपर नीचे कट जाएगा। जैसे सपोज करिए इसमें अगर दस का गुणा होता तो ऊपर नीचे दोनों दस का गुणा होता जो कट गया है, तो अब बचा केवल तेईस बटा बाईस है। लेकिन कह रहा है कि इनका डिफरेंस यानी कि तेईस में से बाईस घटाओगे, तेईस में से बाईस घटाओगे तो इनके हिसाब से पाँच बचना चाहिए, लेकिन हमारे हिसाब से एक बच रहा है, यानी कि ये पाँच गुना कम है। सपोज समझ पा रहे हो, मैं कह रहा हूँ कि तेईस में से बाईस घटाओगे तो एक बचना चाहिए, लेकिन इनके हिसाब से चौड़ाई पाँच है ना इसके बीच में, ठीक है। त्रिज्या का ही तो डिफरेंस है, मैंने आपसे क्या कहा कि त्रिज्या का ही तो डिफरेंस है, इसका और इसका ही तो डिफरेंस है, या यही बना लो, इन दोनों का डिफरेंस है ये। तो ये इनके हिसाब से पाँच है, मेरे हिसाब से कितना है, सॉरी मेरे हिसाब से पाँच है, इनके हिसाब से, मेरे हिसाब से एक है, यानी कि प्रश्न के हिसाब से एक है, इनके हिसाब से पाँच है, तो यानी कि ये पाँच गुना कम है, ठीक। तो आंतरिक वृत्त की त्रिज्या पूछ रहा है, तो बाईस गुणे पाँच बराबर एक सौ दस हो गया आंतरिक वृत्त की त्रिज्या, और व्यास क्या होता है, त्रिज्या का दो गुना यानी कि दो सौ बीस, ठीक है। आशा करता हूँ आपको ये प्रश्न समझ में आया होगा। अगला प्रश्न कह रहा है एक बर्तन में चार लीटर पाँच सौ एम एल दही है। पहले तो ये समझ लो, लीटर मीटर का खेल समझ लो। डेका दस से किलो हज़ार, हेक्टो से समझो सवा, दसम डेसी सवम सेंटी हजारवां भाग मिली, ठीक है। यानी कि एक लीटर, एक लीटर बराबर कितना होता है, एक हज़ार एम एल होता है। पहले तो ये समझ लो। तो ये चार लीटर और पाँच सौ एम एल को हम, हम लोग लिख सकते हैं चार हज़ार पाँच सौ एम एल, डायरेक्ट मिलीलीटर में कन्वर्ट कर लो। पच्चीस एम एल धारिता वाले ग्लास में, अब एक बर्तन था, अब, अब ग्लास आ गई, ये ग्लास है आपकी, ठीक है, छोटी सी ग्लास है। इसका कितना है, पच्चीस एम एल आता है इसमें। आपके पास है कितना, चार हज़ार पाँच सौ एम एल। अब भरोगे उसमें, भरने के लिए क्या करना पड़ेगा कि एक में आता है पच्चीस एम एल, टोटल हमारे पास क्वांटिटी है पैंतालीस सौ, तो आप सीधा भाग दे दो, Forty five hundred divide by twenty five. एक बार काटोगे पच्चीस बचेगा, बीस यहाँ बचेगा, आठ बार काटोगे एक सौ अस्सी गिलास आ गई, ठीक है, एक सौ अस्सी गिलास आ गई, ऑप्शन है तो अच्छा, तो वजन भी दे रहा है भैया, तो एक सौ अस्सी इसमें भी, एक सौ अस्सी इसमें भी, अब वजन भी निकालना है तो एक गिलास का अगर सात पॉइंट फाइव है तो एक सौ अस्सी का निकालना है, तो आपको पता है यहाँ पे जीरो है और यहाँ पे दशमलव है, तो दशमलव हट जाएगा, पचहत्तर गुणे अट्ठारह हो जाएगा, ठीक है। इसका गुणा करो अठारह पचास नब्बे के जीरो ऐसे लगा नौ, अठारह अठारह एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस और नौ, एक सौ पैंतीस, ठीक है। तो यही आपका आ जाएगा answer, D will be the correct answer. अगले प्रश्न की ओर आते हैं। कह रहा है कि सेंटीमीटर, ओ ठीक है, 44 सेंटीमीटर होगा ये, 44 सेंटीमीटर परिमाप वाले वर्ग और 44 सेंटीमीटर परिधि वाले वृत्त में कौन सी आकृति का क्षेत्रफल अधिक होगा? ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, जिसको नहीं मालूम होगा परिधि क्या होती है वो गलत कर देगा, परिमाप क्या होता है गलत कर देगा, ठीक है। बट ये बहुत ही आसान प्रश्न है, मुझे आशा है कि बहुत सारे लोगों ने इस प्रश्न को कर लिया होगा, ठीक। तो चलिए बनाते हैं। पहले तो वर्ग क्या होता है, वर्ग होता है मतलब चारों साइड बराबर, यानी कि ये ए है तो ये भी ए है, आयत के तरह नहीं है कि ये ए है तो वो बी होगा, ऐसा कुछ नहीं है, सब बराबर है। परिमाप क्या होता है, इसके किनारे किनारे अगर घूमोगे तो इसे कहते हैं परिमाप, ठीक है। ये जो है इसकी परिधि यानी कि बाहर का जो चीज़ है ये होता है परिमाप आपका, ठीक है, जिसको इंग्लिश में कहते हैं पेरीमीटर। फिर कह रहा है कि ये चौवालीस है, चौवालीस का मतलब आपको सीधे समझ में आ गया कि A plus A plus A plus A that mean four A is equal to forty four, that will be A, that means A will be eleven. आपको ये समझ में आ गया कि इसकी साइड कितनी है, ग्यारह मान है इसके भुजा का, ग्यारह सेंटीमीटर। अब आ गया आप वृत्त के पास आ गए, वृत्त का क्या कह रहा है, ये भी आपका चौवालीस है, तो अभी आपको मैंने बताया कि टू पाई आर बराबर फोर्टी फोर, आर आपको पता नहीं है, पाई की वैल्यू होती है बाईस बटा सात, ठीक, तो बाईस बटा सात गुणे दो गुणे आर बराबर चौवालीस, तो बाईस दूनी चौवालीस से चौवालीस कट गया, आर बराबर हो गया सात, ये पक्षांतर हो गया इधर, ठीक है, आर की वैल्यू हो गई सात। अब कह रहा है कि इसका क्षेत्रफल अधिक होगा, तो इसका क्षेत्रफल निकाल लो, ए स्क्वायर होता है वर्ग का क्षेत्रफल ए गुणे ए, इन दोनों का गुणा, ठीक है, तो ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस होगा, वन ट्वेंटी वन आ गया इसका, और इसका निकालोगे तो आ जाएगा पाई आर स्क्वायर, तो सात सत्ते उनचास गुणे बाईस बटा सात, सात बार में कट गया, बाईस सत्ते एक सौ चौवन, वन फिफ्टी फोर, बाईस सेवन एक सौ चौवन आ गया, ठीक है। तो इन दोनों में से रिड्यूस कर लो, देख लो भाई किसका बड़ा है, तो सबसे पहले तो बड़ा है वृत्त का बड़ा है, ठीक है, तो ऑप्शन में जहाँ पे वृत्त दिया हुआ है वृत्त का बड़ा है, और रिड्यूस करने पे ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, वृत्त और तैंतीस सेंटीमीटर, ठीक है, डिफरेंस इतना ही आएगा। आशा करता हूँ आपको प्रश्न समझ में आ रहा होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है एक सम चतुर्भुज, तो सम चतुर्भुज पहले क्या होता है समझ लीजिए, थोड़ा सा टेढ़ा सा चतुर्भुज होगा, ठीक है, थोड़ा थोड़ा टेढ़ा सा चतुर्भुज होगा, ठीक है, ये होता है सम चतुर्भुज, चारों भुजाएं बराबर है लेकिन थोड़ा टेढ़ा है, ठीक है। जबकि वर्ग में ऐसा नहीं है, वर्ग सीधा होगा, जो मैंने वर्ग बनाया था वर्ग क्या है, वर्ग सीधा होगा और 90 डिग्री पे होगा, ये सब 90 डिग्री बना रहा होगा, स्ट्रेट होगा बिल्कुल, ठीक है। सम चतुर्भुज थोड़ा टेढ़ा होगा, 90 डिग्री नहीं होगा, लेकिन इसके विकर्ण जो है एक दूसरे को 90 डिग्री पे प्रतिच्छेद करेंगे, ये जानने वाली चीज़ है, एक दूसरे को बाइसेक्ट करेंगे 90 डिग्री पे, ठीक।
इंटरसेक्ट करेंगे, ठीक है। अब कह रहा है कि इसके विकर्णों की लंबाई दी हुई है, अगर यहाँ से यहाँ तक यानी कि ए बी सी डी अगर माना जाए, एक विकर्ण ए डी माना जाए यहाँ से यहाँ तक की भुजा, और एक विकर्ण आपका बी सी माना जाए यानी कि यहाँ से यहाँ तक की भुजा, तो इन दोनों का मान दिया हुआ है डी वन और डी टू, मैं इसको डी वन डी टू से लिख रहा हूँ, ठीक है। एक का मान दिया हुआ है बीस, एक का मान दिया हुआ है दस, ठीक है। एक का मान दिया हुआ है बीस, यानी कि ये बीस जो है इतनी दूरी है और ये दस जो है इतनी दूरी है, ठीक है। तो इसका समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालिए, तो इसके लिए फॉर्मूला याद होना चाहिए। फॉर्मूला बहुत आसान सा है, देखिए क्या है फॉर्मूला। फॉर्मूले को मैं डिफरेंट पेन से लिख रहा हूँ, one by two D one into D two, ठीक है। ये एरिया होगा समचतुर्भुज का, कहीं पर नोट कर लीजिएगा। यानी कि एक बटा दो गुणे बीस गुणे दस, दो से कट गया, दस बार आया, दस दस सौ, तो C will be the correct answer, ठीक है। अगले प्रश्न पर आते हैं। <clears throat> एक अंडे का मूल्य ढाई रुपये है, एक ट्रे में तीस अंडे होते हैं, एक अंडे का वजन बीस ग्राम है, दो परसेंट ट्रे का वजन। ओहो, ये क्वेश्चन गलत है, ठीक है, ये मिस्टेक हो गया कहीं पर, क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है क्या है, ठीक है। ये क्वेश्चन मैं इसको करेक्ट करके नेक्स्ट टेस्ट सीरीज में देता हूँ आपको। अगला प्रश्न आता है, एक खाली बाल्टी का वजन दो किलोग्राम पचास ग्राम है। दो किलोग्राम, दो किलोग्राम को आप ग्राम में बदल लो तो कितना हो जाएगा, दो हज़ार, और पचास ग्राम उसमें ऐड कर लो तो दो हज़ार पचास ग्राम किसका वजन है, खाली बाल्टी, ठीक है। ये ग्राम में मैंने बदल दिया है, जीएम से लिख रहा हूँ। यदि इसे पाउडर से भरा जाए, अब उसको पाउडर से भर दीजिए तो इसका वजन हो जाएगा सोलह किलो, सोलह किलोग्राम तीन सौ पचास ग्राम। तो सोलह किलोग्राम को अगर ग्राम में बदलोगे तो सोलह हज़ार, सोलह सौ नहीं सोलह हज़ार, क्योंकि एक किलोग्राम का एक हज़ार, सोलह किलोग्राम का सोलह हज़ार, और तीन सौ पचास ग्राम और है तो थ्री ट्वेंटी फाइव और ऐड कर लो, ठीक है। तो सोलह तीन सौ पच्चीस हो जा रहा है, ठीक। इसमें भरे पाउडर का वजन, तो कितना पाउडर भरा है भैया, जितना पाउडर भरने के बाद वजन है और जितना पाउडर भरने से पहले वजन है उसको रिड्यूस कर दो। बहुत आसान प्रश्न है। दो हज़ार पचास को रिड्यूस कर दो, पाँच बच गया, ये बारह में से गया सात बचा, ये आपका दो बचा, ये चार बचा, एक बचा। ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? बिल्कुल है, चौदह किलोग्राम, ठीक है, दो सौ पचहत्तर ग्राम आपका सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन होगा। फिर कह रहे हैं यदि किसी कागज को एक बार मोड़ा जाता है, कोई कागज ले लो उसे बस एक ही बार मोड़ना है, ठीक, तो कौन सी आकृति प्राप्त नहीं होगी? होगी नहीं, नहीं होगी। वर्ग, वर्ग तो प्राप्त हो सकती है, आप इतना बड़ा कागज ले लो, ठीक है, और ये नीचे का पोर्शन मोड़ दो, इतना पोर्शन मोड़ दो यहाँ तक का, ठीक है, तो ये जो आकृति बनी बनेगी आपकी, ये ऊपर वाली, एक ही बार मोड़ो, इसको कहीं पीछे पीछे की ओर मोड़ दो ऐसे, तो ये आकृति वर्ग, वर्ग बन गई। इसी तरह त्रिभुज है तो बिल्कुल आप ऐसा कागज लो, ठीक है, इसको आप ऐसे मोड़ दो, इस तरफ से ऐसे मोड़ दो, तो कुछ ऐसा बनेगा ना, ऐसा बन जाएगा, ठीक है, त्रिभुज भी बन जाएगा। आयत तो बिल्कुल वर्ग बन रहा है तो आयत भी बन जाएगा। घन, घन नहीं बनेगा क्योंकि त्रिविमीय आकृति होती है, थ्री डी होता है, थ्री डी यानी कि जैसे पासा होता है, देखिए ये ये आपका वर्ग है, लेकिन जब इसको तीसरी विमा इसमें बना दी जाती है, जब फील आने लगे थोड़ा सा हाथ में पकड़ने लायक, ठीक है, ये देखिए ये आपका जो है दियासलाई माचिस, माचिस की डिब्बी हो गई, ठीक है, पासा हो गया, डाइस जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, तो वो आपका घन जो है नहीं बन पाएगा। अगला प्रश्न है, बहुत ही खूबसूरत प्रश्न है ये, ये कंसेप्चुअल प्रश्न है, बहुत आसान है लेकिन कंसेप्चुअल है, इसे जानना जरूरी है। कह रहा है कि नीचे आकृति दी गई है जिसमें डीसी ये वाली भुजा और ये वाली भुजा पैरेलल है, देखिए पैरेलल का चिन्ह लगाया हुआ है, ठीक है, ये दोनों एक दूसरे के समानांतर है। ये एक बिंदु पर एक दूसरे के विकर्ण को प्रतिच्छेदित कर देती है, ओ कोई बिंदु है जहां पर एक दूसरे को काट रही है, ठीक है। अब सबका मान दिया है कि ए ओ का मान दिया है, ए से लेकर के ओ का मान दिया है थ्री एक्स माइनस नाइनटीन, फिर बी ओ का मान दिया एक्स माइनस थ्री, फिर इस तरह एक्स माइनस फाइव और थ्री मान दिया है, ठीक है। तो आपसे पूछ क्या रहा है, आपसे पूछ रहा है कि एक्स का मान ज्ञात करिए। तो देखिए बेटा, बहुत, देखिए बच्चों, बहुत खूबसूरत क्वेश्चन है, छोटा सा कंसेप्ट है, फिर ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान हो जाएगा। करते क्या है, इसमें रेशियो लेते हैं। रेशियो कैसा लेते हैं, जैसे मान लीजिए ए ओ, ध्यान से देखेंगे, नीचे से ये डिवाइडेड बाई ओ सी, यहाँ से ये, ये बराबर होगा B O divided by O D, बस यही इसमें कंसेप्ट है, ठीक है। ये आपस में बराबर होता है। अब इसका मान रख दीजिए, मान क्या रखेंगे, three x minus nineteen divided by x minus five will be equals to x minus three divided by three, ठीक है। अब इसका मल्टीप्लिकेशन जब करोगे तो इसका ऑप्शन एक्स स्क्वायर के टर्म्स में आएगा, तो आठ या नौ दोनों ऑप्शन आएगा इसका, ठीक है। आप करके देख लीजिए, मैं कर दे रहा हूँ, नौ x minus fifty seven is equals to x square minus eight x plus fifteen, ठीक है। इसको सॉल्व कर लीजिएगा, इसको आप सॉल्व कर लीजिए, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, द्विघात समीकरण है, इसको आप सॉल्व कर लीजिए, ये ऑप्शन आएगा, ठीक है। या अगर आपको सॉल्व करना है दूसरा तरीका, दूसरा तरीका क्या है कि ऑप्शन उठा के रख लो भाई, नौ रख लो, नौ में से नौ एक्स के यहाँ पे हर जगह नौ रख लो, ठीक है, और एक बार एक्स के यहाँ हर जगह आठ रख लो, दोनों बार सेटिस्फाई कर जाएगी क्वेश्चन, आपका आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न, दी गई आकृति में एल ओ एम एक सीधी रेखा है, ये भैया सीधी रेखा है, कह रहा है कि एक्स का मान बताएं, इस एक्स का मान बताना है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन जो है यहाँ पर दिया नहीं हुआ है, कोई बात नहीं। सबसे पहले तो आप जानिए कि ये जो होता है स्ट्रेट एंगल होता है, इसका मान कितना होता है, 180 डिग्री होता है। अब इसमें चाहे जितना तुम बना लो, ठीक है, सबको जोड़ोगे तो आएगा 180 डिग्री, यही इसका कंसेप्ट है, इसी को चेक करने के लिए क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है। तब अब अगर अब इससे आगे बढ़ते हैं तो आप हम लोग जान गए कि x minus twenty plus fifty degree plus x minus ten, अगर इन तीनों को ऐड करेंगे तो आना चाहिए आपका 180 डिग्री, ठीक है। अब आप इसको फिर से ऐड करिए तो आ जाएगा two x minus thirty plus fifty, fifty is equals to one eighty degree, ठीक है। अब ये ट्वेंटी बचेगा, इधर आ जाएगा one sixty is equals to two x, x is equals to eighty degree, जो ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, तो इसका ऑप्शन जो है यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, एट्टी डिग्री आपका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? नेक्स्ट क्वेश्चन भी कुछ उसी तरह से मिलता जुलता सा क्वेश्चन है, जिसमें कह रहा है कि एक ट्रायंगल दिया हुआ है, दो एक्सटीरियर एंगल दिए हुए हैं, मतलब बहिर्कोण दिया हुआ है, उसके बाहर का एंगल दिया हुआ है, ये बाहर का एंगल है, ठीक है, ये अंदर का एंगल है, ठीक है। अब कह रहा है कि एक्स का मान बताइए, तो सबसे अच्छा तरीका ये है कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर एक ऋजु कोण बनेगा, ऋजु कोण यानी कि स्ट्रेट एंगल बनेगा, स्ट्रेट एंगल यानी कि ऐसे है, अब इसमें एक लाइन खींच दिया, इसका मान दिया, तो इसका मान आप 180 में से घटा के निकाल लोगे, सिंपल सी बात है। तो टू एक्स अगर इधर है तो ये वाला एंगल कितने का होगा, मैं दूसरे पेन से दिखा दे रहा हूँ आपको, ठीक है। ये जो एंगल होगा ये कितना होगा, ये होगा आपका 180 डिग्री माइनस टू एक्स, ये एंगल होगा, ठीक। फिर यदि ये, ये 20 है तो ये कितना होगा आपका, ये होगा आपका 180 माइनस ट्वेंटी यानी कि 160 प्लस एक्स, क्योंकि तीसरा एंगल ये है। ट्रायंगल में क्लोज है ना, ये क्लोज लूप है, तो ट्रायंगल के तीनों इंटरनल एंगल का मान, आंतरिक कोणों का मान 180 डिग्री, तो इन तीनों को जोड़ दोगे तो इसका मान भी होना चाहिए 180 डिग्री। तो 180 से 180 इसको उड़ा दो, टू एक्स में से एक्स उड़ा दोगे तो आ जाएगा minus x is equals to, मतलब x is equals to one sixty degree, ठीक है। वन सिक्सटी तो है ही नहीं यहाँ ऑप्शन में, कुछ तो चक्कर हो रहा है। ट्वेंटी है तो वन सिक्सटी हो गया, one sixty plus x minus two, one eighty minus two x, one eighty one is minus x plus one sixty is equals to zero, that means x is equals to one sixty. Option में नहीं है शायद, ठीक है, ऑप्शन में एक्स की वैल्यू नहीं है, हम देख लेते हैं, ऑप्शन में नहीं है इसकी वैल्यू, ठीक है। बाकी ये सेटिस्फाई तो कर ही रहा है एक्स की वैल्यू, ठीक है, तो कोई उसमें टेंशन की बात नहीं, ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है। कह रहा है कि ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है जिसको डायरेक्टली आपको याद कर लेना है। मैं बता रहा हूँ आपके लेवल पे, इसको अभी समझिए मत, समय कम है। जब मैथमेटिक्स की प्रॉपर क्लासेस चलेंगी तो आप बिल्कुल ये क्वेश्चन रेज करिएगा, मैं खुद से बता दूंगा। कह रहा है एबीसी में जी केंद्रक है, पहले समझो केंद्रक क्या होता है भैया, ये नया शब्द है। केंद्रक होता क्या है? केंद्रक क्या होता है कि यहाँ से इस वर्टेक्स से ए बी सी, वर्टेक्स मतलब होता है शीर्ष, अगर इस शीर्ष से यहाँ पे ऐसा कलम दौड़ाई जाए कि इसको बाइसेक्ट कर दे, ठीक है, क्या करे, यहाँ से इस एंगल का बाइसेक्टर नहीं है, इस एंगल को नहीं समद्विभाजित करता है, लेकिन यहाँ से एक ऐसा पॉइंट जा रहा है जो ये सामने वाली भुजा को बाइसेक्ट कर रहा है, दो भाग में बांट रहा है, और इस एंगल इस शीर्ष से फिर ऐसे ही ठीक हो रहा है, ठीक है। तो ये जो पॉइंट बना दो लोग के कटने के बाद, ये जो पॉइंट आपको दिख रहा है, ठीक है, मैं दूसरे, मैं आपको दूसरे पेन से ये पॉइंट दिखाता हूँ। ये जो आपका वेट, ये जो आपका पॉइंट बना, ये जो ब्लू कलर का पॉइंट है, यही होगा केंद्रक। क्या होगा? केंद्रक, यानी कि दो, इसको बोलेंगे माध्यिका, माध्यिका, ठीक है, ये है आपका माध्यिका। और कुल कितनी माध्यिका हो गई? एक त्रिभुज में तीन माध्यिकाएं हुई, और ये माध्यिकाएं एक दूसरे को जहां काट रही हैं वही हो गया केंद्रक, ठीक है। कह रहा है कि, अ, अब इसके लिए एक प्रॉपर्टी और समझिए, मान सपोज करिए ये डी है, ठीक है, इसी में जी केंद्रक है और ये जी केंद्रक दिया हुआ है, जी ए डी माध्यिका है, ये ए डी माध्यिका है, ठीक है, और, अ, जिसकी लंबाई बारह है, यानी कि ए डी बराबर कितना दे रहा है? बारह। तो ए जी का मान पूछ रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक का मान पूछ रहा है। तो सीधी सी बात ऐसे समझिए कि ये जो केंद्रक होता है वो नीचे से होता है वन बाई थ्री डिस्टेंस पे और ऊपर से होता है टू बाई थ्री डिस्टेंस पे। अगर अब आपसे पूछ रहा है ए जी का मान, यानी कि ऊपर से मान पूछ रहा है, टोटल वैल्यू आपको दी हुई है, तो टोटल वैल्यू दी हुई है बारह, तो two by three of twelve, तो आ गया आपका eight. D will be the correct answer, ठीक है। अब ये क्वेश्चन है आपका, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपको पता चल चुका है माध्यिका क्या होती है। तो चलिए फट से ट्रायंगल बनाइए, लेकिन इस पर ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है इस प्रश्न पे। इस प्रश्न का उत्तर मैं डायरेक्ट आपको बताऊंगा, आप डायरेक्ट अभी समझ लेंगे अभी तक के लेवल के लिए, ठीक है। ए बी सी, इसमें माध्यिकाएं हैं आपकी सी डी, यानी कि कोई डी पॉइंट है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद कह रहा है बी ई, यानी कि ये पॉइंट है कोई ई, बी ई हो गया, और एक दूसरे को बिंदु ओ पर काटती हैं, तो ओ आपको पता चल गया क्या है, ये आपको पता चल चुका है ओ क्या है, ठीक है। अब ओ डी ई यानी कि इसको आप जोड़ दीजिए, इसको आप जोड़ दीजिए, ये, ये आप जोड़ दिए, ठीक है। मैं इस ट्रायंगल को ऐसे कर देता हूँ, ठीक है। इसको आप जोड़ दिए, ओ डी ई से ए बी सी का अनुपात पूछ रहा है, तो सीधी बात समझ जाइए, बस एक शब्द में बता रहा हूँ, चूंकि ओ डी ई पहले आया है, ठीक है, तो अगर इसकी वैल्यू वन होगी तो टोटल ट्रायंगल की वैल्यू होगी ट्वेल्व। मतलब समझ लीजिए कि छोटा जो एक ट्रायंगल बन रहा है ओ डी ई, ये इसका बारहवां पार्ट है, ठीक है। तो one is to twelve will be the correct answer. अगला क्वेश्चन है, एक पुस्तक विक्रेता है, एक पुस्त-, एक पुस्तक विक्रेता है, किताब दस परसेंट हानि पर बेचता है। कोई पुस्तक विक्रेता है जो कि किताब को दस परसेंट हानि पर बेचता है, यानी कि, अ, मान लीजिए कि हंड्रेड अगर यहाँ लिखेंगे तो ये किस में बेच रहा है, नब्बे परसेंट पर बेच दे रहा है, ठीक है ना, टेन परसेंट लॉस कर रहा है। हंड्रेड परसेंट अगर यहाँ लिखिए तो ये नाइन्टी परसेंट पर बेच दे रहा है, यानी कि टेन परसेंट लॉस कर रहा है। यदि उस किताब को एक सौ आठ रुपये से अधिक बेचता, अब इस नाइन्टी परसेंट से अगर एक सौ आठ रुपये अधिक बेचता है, बस इसको यहीं पर लिख लीजिए, वन जीरो आठ पे अधिक बेचता है तो उसे टेन परसेंट का लाभ होता है। कितने परसेंट का लाभ होता है? टेन परसेंट, यानी कि one one ten percent total हो रहा है, ठीक है। कोई पुस्तक विक्रेता है जो दस परसेंट हानि पर बेच रहा है, यानी कि सौ में से दस घटा दिया मैंने, नब्बे परसेंट पर बेच रहा है। अब कह रहा है कि अगर एक सौ आठ से अधिक बेचता है, यानी कि नब्बे से मान लीजिए एक सौ आठ से अधिक बेच रहा है, एक सौ आठ रुपए से अधिक बेच रहा है, इसलिए परसेंटेज में नहीं लिखा है, ठीक, तो उसे दस परसेंट का लाभ हो रहा है, यानी कि टो-, टोटल वन टेन परसेंट हो रहा है। तो ये एक सौ आठ है क्या? जब नब्बे में बेच रहा है और जब एक सौ दस में बेच रहा है तो उसी के बीच का डिफरेंस ही तो है मेरे भाई। तो सिंपल सी बात है, ये ट्वेंटी परसेंट यानी कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस जो है ट्वेंटी परसेंट जो होगा वो एक सौ आठ के बराबर आ रहा है, यानी कि twenty by hundred is equals to one zero eight.
ठीक है, आपका यानी कि ये सीधे वन बाई फाइव बराबर एक सौ आठ है, तो वन इज इक्वल्स टू एक सौ आठ गुणे पाँच, आठ पच्चीस चालीस का जीरो, हासिल का चार और पाँच का चार हो गया, पाँच कम पाँच, पाँच सौ चालीस रुपये आ रहा है। आपसे क्या पूछ रहा है, किताब का क्रय मूल्य, तो पाँच सौ चालीस रुपये क्रय मूल्य हो गया, ठीक है। अगला प्रश्न है, कोयला के दामों में बीस परसेंट की बढ़ोतरी हो रही है, कोयला के दाम में बीस परसेंट की बढ़ोतरी हो रही है, बढ़ोतरी हो रही है यानी कि सौ रुपया दाम है तो ऐसे समझ लो बस ट्वेंटी परसेंट बढ़ जा रहा है। अब ट्वेंटी परसेंट को अगर आप चेंज कर दो तो ऐसे सोचो वन बाई फाइव आता है, वन बाई फाइव आता है। चूंकि ये बढ़ोतरी हो रही है यानी कि यहाँ पे प्लस का चिन्ह लगाओ, यानी कि अगर पहले पाँच में था तो अब बढ़ोतरी कितने की हो रही है, वन, यानी कि ट्वेंटी परसेंट की बढ़ोतरी हो रही है। तो अगर पहले पाँच में था तो अब कितने में हो जाएगा, छः में। अगर पहले पाँच में था तो अब कितने में बिकेगा, छः में। तो किसी परिवार को अपने कितने प्रतिशत की कटौती करनी होगी, कटौती कितने करनी होगी, एक ही की करनी होगी ना, छः पे आ गया, अब कितने पहुंचना है आपको, फिर से पाँच पे पहुंचना है, तो कटौती भी तो एक ही की करनी होगी। तो एक की कटौती कर दिया, लेकिन जा कहाँ से रहे हो, जहां से जाते हो वही लिखा होता है। तो पाँच आएगा नीचे क्या, नो, पाँच नहीं आएगा। जिन भी जिन भी दोस्तों ने इस सवाल को सही किया है उनकी समझ डेवलप हो चुकी है कि कटौती कहाँ से करनी होगी, अब छः से करनी होगी, बढ़े कहाँ से थे, पाँच से बढ़े थे, तो इसका होता है sixteen two by three percentage, ठीक है। तो ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद अगला ऑप्शन आता है सत्रह गेंद है, सात सौ बीस रुपये में बेच रहे हो, बहुत बहुत प्यारा क्वेश्चन, बहुत प्यारा क्वेश्चन। आप ऐसे सोचो सत्रह बॉल है, ठीक है, एक का सीपी यानी कि खरीदे हो एक को एक रुपए में, ऐसा सोचो एक बॉल को आप एक रुपए में खरीदे हो, सत्रह रुपए में जाओ ही मत, एक बॉल को आप एक रुपए में खरीदे, अब सत्रह बॉल को आप बेचते हो किस कुछ रुपयों में, ठीक है, तो आपको कम से कम सत्रह रुपए तो मिलने चाहिए ना। मैं सपोज करिए सत्रह रुपए मिलने चाहिए, नहीं सात सौ बीस को भूल जाइए, सत्रह रुपए तो मिलने चाहिए ना, एक रुपए में एक खरीदो तो कम से कम सत्रह पे मिलने चाहिए अगर आपको घाटा नहीं होता है। पर आप बाद में क्या करो कि पांच गेंद के लागत मूल्य के बराबर घाटा हो रहा है, अर्थात पांच रुपया का घाटा आपको फिर हो जा रहा है, यानी कि सत्रह को आप ऐसे रेट पे बेच रहे हो, कितने के रेट पे बेच रहे हो, केवल बारह का ही दाम निकाल पा रहे हो ना, पांच का तो घाटा हो जा रहा है, यानी कि बारह का ही दाम निकाल पा रहे हो आप। सत्रह बेच तो रहे हो लेकिन फायदा नहीं हो या घाटा भी नहीं हो, कितने पे आपको घाटा हो जा रहा है, यानी कि आप बारह का ही दाम में सत्रह बॉल बेच दे रहे हो। तो सीधी सी बात है, ये आपको फिर से एक बार विजुलाइज करिए, बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मैं फिर से पूरी बात आपको बताता हूँ। आप कह रहे हो कि सत्रह बॉल है, ठीक है, सात सौ बीस रुपये में बेच रहा है और पांच बॉल का घाटा हो जा रहा है, पांच बॉल का क्या हो जा रहा है, घाटा हो जा रहा है। तो घाटा नहीं हो इसके लिए क्या करना होगा कि कम से कम जो लागत मूल्य है उसी पे बेचो। आप कहीं ना कहीं निगेटिव हो रहे हो ना कि खरीद रहे हो एक रुपये में, बेच दे रहे हो पचास पैसे में, ऐसा कुछ तो कर रहे हो, कुछ गड़बड़। यानी कि सत्रह रुपये में खरीद के अगर सत्रह रुपये में बेचा होता तो घाटा नहीं होता, यानी कि सत्रह रुपये में खरीद के कुछ बारह रुपये में बेच रहा है तभी तो घाटा हो रहा है पाँच रुपये का। ऐसा समझो, एक रुपये में समझ लो, एक बॉल एक रुपये की सत्रह रुपये में खरीदा और सत्रह रुपये में बेचता तो घाटा नहीं होता, बट ये बेच तो बारह में रहा है तभी तो पाँच का घाटा हो रहा है। सीधी सी बात है कि बारह का लागत मूल्य है सात सौ बीस रुपये। बस पूरा सवाल सॉल्व हो गया। बारह छक्के बहत्तर, यहाँ पे आ गया आपका छः सौ साठ, सॉरी बारह छक्के बहत्तर साठ आ गया, तो ऑप्शन हो गया आपका लागत मूल्य साठ रुपये। अगला प्रश्न है, किसी वस्तु के पंद्रह परसेंट लाभ पर विक्रय मूल्य तथा दस परसेंट लाभ पर विक्रय मूल्य का अंतर दस रुपये है, तो लागत बताइए। तो पहले तो पंद्रह परसेंट को परसेंटेज में चेंज कर लो तो आ जाएगा तीन बटा बीस। परसेंटेज को अगर आप चेंज कर लोगे तो आ जाएगा थ्री बाई ट्वेंटी, यानी कि फिफ्टीन बाई हंड्रेड लिखोगे, उसको काटो पीटोगे तो थ्री बाई ट्वेंटी। और <clears throat> पता लाभ पर ये लाभ हो रहा है आपका, ठीक, और दस परसेंट लाभ पर विक्रय मूल्य, दस परसेंट क्या होता है, one by ten equals to ten percent, ठीक। अब इन दोनों का जो डिफरेंस बन रहा है वो बन रहा है दस रुपये, यानी कि ट्वेंटी एल सी एम लेंगे दोनों के पहाड़े में, सबसे पहले ट्वेंटी आ रहा है टेन और ट्वेंटी के पहाड़े में, तो ट्वेंटी वन जा थ्री माइनस टेन का टू जा, दो बारी भाग दोगे तो आ जाएगा एक बटा बीस बराबर आ गया आपका दस रुपये, ठीक। एक बटा बीस भाग का कितना रुपये आ गया, दस रुपये, तो एक भाग टोटल का आने के लिए दस गुणे बीस रुपये का आ जाएगा, यानी कि दो सौ रुपये। तो यानी कि आपका जो भी पूछ रहा है लागत मूल्य हो जाएगा बीस रुपये, ठीक। फिर से समझ लीजिए मैंने क्या किया कि पंद्रह परसेंट को परसेंटेज से फ्रैक्शन में चेंज कर लिया और दस परसेंट के लाभ को भी फ्रैक्शन में चेंज कर लिया, तो मैं देखता हूँ कि जो दोनों डिफरेंस का लाभ है वो है वन बाई ट्वेंटी है, ठीक है। क्या है दोनों का जो फ्रैक्शन में चेंज आ रहा है वो आ रहा है वन बाई ट्वेंटी, तो वन बाई ट्वेंटी की वैल्यू है दस रुपये, दस रुपये, तो पूरे वन की वैल्यू कितनी होगी, यानी कि उस वस्तु की वैल्यू कितनी आएगी, यानी कि लागत मूल्य या क्रय मूल्य या सीपी कॉस्ट प्राइस कितना आएगा, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। फिर कह रहा है कि दो संख्या टू इस टू थ्री के अनुपात में है, यदि छोटी संख्या के बीस परसेंट में बीस जोड़ा जाता है तो छोटी संख्या पहले तो लिख लीजिए दो बटा तीन का अनुपात है, तो संख्याएँ क्या हो जाएंगी, सबसे पहले समझिए दो एक्स एक संख्या हो जाएगी, तीन एक्स एक संख्या हो जाएगी, ठीक है। किसी संख्या का गुणा होगा ना तभी तो अनुपात टू इस टू थ्री आ रहा है, वो संख्याएं कट भी जा रही होंगी जिसका गुणा होगा। तो टू एक्स और थ्री एक्स जो है आपका वो संख्याएं हो गई। कह रहा है कि इसके बीस परसेंट में बीस परसेंट का मतलब होता है यहाँ पर वन बाई फाइव। आप इसको जो है परसेंटेज को फ्रैक्शन में चेंज करना कहीं से सीख लो, या आप अपने सामने कोई चार्ट या गूगल का पेज या कुछ भी खोल के बैठिए, क्योंकि मैं डायरेक्ट बताऊंगा तो आपको थोड़ी परेशानी होगी। Twenty percent twenty by hundred होता है, इसको वन बाई फाइव लिखते हैं, ठीक है। तो कह रहा है कि two x, two x by five में कितना जोड़ा जा रहा है, ट्वेंटी, और ये बराबर हो जा रहा है बड़ी संख्या से पच्चीस अधिक है, बड़ी संख्या के दस परसेंट से, दस मतलब वन बाई टेन, तो ये थ्री एक्स का वन बाई टेन, इससे पच्चीस अधिक है, यानी कि इसमें पच्चीस जोड़ना पड़ेगा तभी तो बराबर होगा। इसको सॉल्व करोगे तो आएगा आपका हंड्रेड, जो कि ऑप्शन में नहीं है, ठीक है। तो आंसर इसका होगा हंड्रेड, छोटी संख्या टू एक्स है तो आंसर हो जाएगा आपका टू हंड्रेड, नहीं है ऑप्शन में, मैं सॉल्व कर लेता हूँ एक बारी। Two x plus hundred is equals to by five, मैंने एलसीएम ले लिया direct, three x plus two fifty by ten, यहाँ पे टू आया, four x plus two hundred is equals to three x plus two fifty, इधर जाएगा फिफ्टी आएगा, इधर जाएगा एक्स आएगा, नहीं हंड्रेड आ रहा है आंसर, जो कि ऑप्शन में नहीं है। एक चुनाव में दो उम्मीदवार, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, बहुत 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 अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, चलिए इसको करते हैं। एक चुनाव में दो उम्मीदवार, एक, दो उम्मीदवार हैं, दो उम्मीदवार हैं इसमें, एक को 38% वोट प्राप्त हुए। तो सबसे पहले समझना है कि 38% वोट प्राप्त हुए तो बचे कितने, 62% बच गए। रिमेनिंग वोट्स कितने हैं, 62% किसी एक को प्राप्त हुए ना। फिर वो बहत्तर सौ से हार गया, ये 38% वाला बहत्तर सौ से हार गया, तो सिंपल सा फंडा है, थर्टी सिक्सटी टू परसेंट जो वोट है वो सेकंड व्यक्ति पाया होगा जो उम्मीदवारी में खड़ा होगा, इनको मिला भाई साहब को 38%, तो दोनों को रिड्यूस कर दोगे, ये बराबर आ जाएगा बहत्तर सौ से, क्योंकि उतने वोट से ही हारा है ये, तो बारह में से आठ गया चार आएगा और पाँच में से तीन गया दो आएगा, चौबीस बराबर बहत्तर सौ आ गया, यानी कि चौबीस परसेंट वोट जो है बहत्तर सौ के बराबर है, तो आप चौबीस तिया बहत्तर यानी कि हंड्रेड परसेंट वोट आ जाएगा आपका तीस हज़ार। ऑप्शन में कहीं तीस हज़ार है तो टिक करिए, जी हाँ बिल्कुल है, टिक करिए इसको, ठीक है, D will be the correct answer. Next है आपका एक बक्से में एक सौ अस्सी रुपये है, ठीक है, जो एक रुपये, एक रुपये पचास पैसे, मैं इसको वन बाई टू लिख रहा हूँ, पचास पैसे को वन बाई टू रुपये, और पच्चीस पैसे, पच्चीस पैसे को वन बाई फोर लिख रहा हूँ मैं रुपये, इसके सिक्कों के रूप में है, और सिक्कों की संख्या का अनुपात दो इस टू, यानी कि एक रुपये के दो सिक्के हो, तीन रुपये दो एक्स सिक्के हैं, अलग अलग मैं कर लिया, मान लिया कि अनुपात के एक्स गुने हैं, और पचास पैसे यानी कि वन बाई टू रुपीज़ के थ्री एक्स सिक्के हैं, और फोर यानी कि वन बाई फोर में पच्चीस पैसे के फोर एक्स सिक्के हैं। अब इन दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन होगा और फिर एडिशन होगा, यानी कि two x plus three x by two, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर रहा हूँ मैं, प्लस इन दोनों का मल्टीप्लाई करूँगा एक, यानी कि एक्स, ठीक है, is equals to होगा वन एट्टी, एक सौ अस्सी रुपये। <clears throat> एल सी एम लोग ये हो जाएगा थ्री सिक्सटी, ये हो जाएगा four x plus three x plus two x बराबर थ्री सिक्सटी, यानी कि चार दो छः तीन नौ एक्स बराबर तीन सौ साठ नौ चौके छत्तीस एक्स इक्वल्स टू फोर्टी। पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है पचास पैसे के संख्यों की, पैसों की संख्या कितनी होगी, तो एक्स का मान अगर चालीस है तो पचास पैसे के तीन एक्स सिक्के थे, चार तीन बारह एक सौ बीस, B will be the correct answer. तो इसके साथ आपका मैथ यहाँ पर एंड होता है, ठीक है। एनवायरनमेंट में हम देख लेते हैं कि पादपों द्वारा जैसे घुले हुए खनिज लवण जल तक पत्तियों तक ऊपर जाने में मदद मिलती है, तो क्या बोलते हैं उसको, वाष्पोत्सर्जन बोलते हैं। बिल्कुल ये आपको बहुत ज़्यादा अजीब लग रहा होगा कि वाष्पोत्सर्जन क्या प्रक्रिया है, बट ये है वाष्पोत्सर्जन। आपको पता है कि फ्लोएम के थ्रू फल यानी खनिज लवण ऊपर जाते हैं और जाइलम के थ्रू जल ऊपर जाते हैं। जाइलम में जो केशिकत्व होता है, केशिकत्व मतलब कैपिलरी एक्शन, जब उसकी सिक्स एम एम के नीचे जो कोई भी स्ट्रॉ होता है ना, स्ट्रॉ में ऐसे डुबा दोगे तो पानी ऊपर आ जाता है, ठीक है। मरकरी के केस में पानी नीचे की ओर डिप्रेशन करता है। बस ये जान जाओ कि सिक्स एम एम की अगर कोई ट्यूब है जिसका जो आपका डाया है वो सिक्स एम एम से लेस है, ठीक है, उसको अगर आप पानी में डुबाओगे तो <clears throat> पानी ऊपर की ओर चढ़ता है, ठीक है, इसको केशिकत्व बोलते हैं। जो जाइलम के थ्रू जल चढ़ता है वो उसी फंडे के थ्रू चढ़ता है, ठीक है। और जाइलम जो होते हैं मृत कोशिकाएं होती हैं, लिविंग नहीं होती है, मृत होती हैं, ठीक है। जो मोटे मोटे दरख्त होते हैं, पेड़ होते हैं, उसके बीच में जाइलम होता है, पानी ऊपर तक चला जाता है चढ़ के उसमें। उसमें दो तरह के प्रेशर लगते हैं, एक तो आपका जड़ लगाती है एक प्रेशर, ठीक है, जड़ एक फोर्स लगाती है जिससे चढ़े, और दूसरा होता है आपका ट्रांसपिरेशन या वाष्पोत्सर्जन। वाष्पोत्सर्जन मतलब पत्तियों के थ्रू, पत्तियों के नीचे स्टोमेटा होता है, पर्णरंध्र होते हैं, उसके थ्रू जो है वाष्पोत्सर्जन होता है, यानी कि पहला काम तो ये होता है वाष्पोत्सर्जन का कि वहाँ से पानी निकल रहा है, ठीक है, इवेपोरेट हो रहा है, उड़ रहा है, ठीक है, और वाष्पित हो रहा है। और दूसरा ये होता है <clears throat> कि जब वो वाष्पित होता है तो एक तरह का प्रेशर क्रिएट होता है और नीचे से पानी जो है सक करके ऊपर की ओर बढ़ता है। तो वाष्पोत्सर्जन का ये भी काम है, पानी ऊपर की ओर गति जो होती है वो वाष्पोत्सर्जन का भी काम है, ठीक है। दूसरा कह रहा है कि पत्तियों के स्टोमेटा यानी कि पर्णरंध्र के जरिए पानी के वाष्पीकरण को क्या कहते हैं, तो इसको भी आपका ट्रांसपिरेशन या वाष्पोत्सर्जन ही कहते हैं। वह कह रहा है पेनिसिलिन, पेनिसिलिन जो है एक कवक के थ्रू बनती है, ठीक है, पेनिसिलिन एक कवक से बनती है। कह रहा है आंसू का पीएच कितना होता है, तो 7.4 होता है। 7 से जैसे ही अधिक होता है तो तुरंत ये बेसिक या क्षारीय प्रकृति का होता है, बेसिक, बेसिक पीएच है या क्षारीय प्रकृति का पीएच है, ठीक है। तो जो पीएच होता है वो आपका होता है negative log of H plus ion, ठीक है, negative log of H plus ion होता है, तो यह anti log of H plus ion होता है, यानी कि हाइड्रोजन आयन के का एंटी लॉग लेना ही जो है पीएच कहलाता है, ठीक है। तो <clears throat> जो सेवन जो होता है वो न्यूट्रल यानी कि वाटर का होता है, और सेवन से नीचे होने पर एसिडिक होने लगता है, एसिडिक यानी कि अम्लीय होती है चीज़ें, सेवन से बढ़ता है तो ये क्षारीय होता है चौदह तक, यानी कि जीरो टू फोर्टीन तक वेरी करता है। अगला आइए, किस तत्व की कमी से, तो बोरान की कमी से फल जो है चटक जाते हैं, ठीक है। बहुत सारे फल आपको देखते होंगे फट जाते हैं ज़्यादा, जैसे पोमेग्रेनेट मेनली आपका जो वो होता है अनार जो होता है, ठीक है, अनार जो होता है वो फट जाता है। फट कैसे जाता है, बोरान की कमी से फटता है, उसके साथ साथ कैल्शियम की भी कमी से फट, कैल्शियम की अधिकता से फटता है, ठीक है। बट अभी ऑप्शन में कैल्शियम है नहीं तो आप बोरान को टिक करिए। दूध को दही बनाते हैं आपके किण्वन से बनाते हैं, फर्मेंट करते हैं, फर्मेंट करते हैं, ठीक है, फर्मेंटाइजेशन बोलते हैं इसको। तो फर्मेंट में क्या करते हैं कि आपका थोड़ा वार्म मिल्क होता है, उसमें आपका जोरन डाल देते हैं, दही जिसको बोलते हैं, उसमें लैक्टोबैसिलस होता है, लैक्टोबैसिलस से दूध जो है दही में बदल जाता है और इस प्रक्रिया को आपकी किण्वन कहलाते हैं। जो आपकी बियर बनती है ना, ठीक है, जौ को सड़ा करके, वो भी जो है अंगूर को सड़ा करके अलग अलग बनती है, बियर बनती है, वाइन बनती है, जो भी बन रही है, तो उसको जो है वो भी किण्वन की प्रोसेस होती है, फर्मेंटेशन होता है। स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट 2020, ना केवल 2020 बल्कि 2021 में भी आपका एक ही जगह है, कौन सा है, इंदौर है। उसके साथ साथ जो है <clears throat> इंदौर को हमारा वाटर प्लस सिटी भी घोषित किया गया है। क्या घोषित किया गया है, water plus plus city. Water plus city की कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे वाटर प्लस सिटी में आपका ड्रेनेज सिस्टम जो है, वाटर जो भी नदियों में जा रहा है आपका ड्रेनेज, उसको आप कितना ट्रीटमेंट करते हैं, यानी कि कम से कम थर्टी परसेंट जो है इस तरह के रिवर वाटर में जो जा रही है उसको रीयूज करने लायक बनाइए, उसको ट्रीटमेंट करिए, ठीक है। कैडमियम से होने वाला रोग है, कैडमियम से होने वाला रोग इटाई इटाई है, ठीक है, ये कैडमियम से होने वाला रोग है। इटाई इटाई का मतलब होता है इटाई इटाई, ये जापानीज जापानीज वर्ड है जिसको सीवियर पेन के कंडीशन में वहाँ पे इटाई इटाई बोला जाता है। तो कैडमियम से जो रोग होता है उसे इटाई इटाई बोलते हैं। मरकरी से होने वाला रोग है मीनामाटा। मीनामाटा एक ओल्ड डिजीज है, ये बहुत पुरानी डिजीज है, ठीक है। एक्चुअली हुआ क्या था कि जापान में 1950 के आसपास में एक मीना माता बे है, ठीक है, उसमें जो है पेट बाहर हो जाता था मछलियों का और मर के वो ऊपर तैरती तैरती रहती थी। बर्ड जो है, पक्षी जो है, वो ऊपर से आसमान से गिरते थे या बिल्ली जो है एक डिफरेंट तरीके से पेनफुल कंडीशन में एक्ट करती थी। तो ये 1956 से छप्पन के आसपास में पता चला कि न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, मतलब कोई तंत्रिका तंत्र से संबंधित इसमें कोई परेशानी हो रही है, लेकिन ये कंटेजियस नहीं है, यानी कि छुआछूत के थ्रू ये नहीं फैलता है मीनामाटा। और फिर इस पर एक व्यापक एक कमेटी बैठती है जो ये बताती है कि मीनामाटा में जो है काफ़ी टाइम से, ठीक है, जो सीवेज निकल रहा है जिसमें मरकरी की बहुत ज़्यादा अधिकता है, वहाँ की फ़िश को जब कोई खाता है या खा ले रहा है, पहले तो जानवरों में, उसके बाद फिर धीरे धीरे इंसानों में वहाँ की फ़िश को खाने के बाद जो है इस तरह की चीज़ों को देखा गया, वहाँ ऑटोप्सी हुई, यानी कि जब शव की वो किया गया, पोस्टमार्टम टाइप का किया गया, तो पता चला कि जो है मेथिल मरकरी के प्रयोग से कैट में इस तरह की चीज़ें देखी जा रही हैं, ठीक है। फिर आता है अगला प्रश्न आपका क्या है कि ओजोन डिप्लीशन सब्सटेंस कौन सा नहीं है, ठीक है। तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है कि ओजोन डिप्लीशन सब्सटेंस कौन सा नहीं है, तो सी एफ सी ओ होता है, कार्बन फ्लोरोकार्बन, सी एफ सी, ठीक है ना, कार्बन फ्लोरोकार्बन जो क्लोरोफ्लोरो सॉरी क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है सी सी एफ सी जो है ओजोन सब होता है, टेट्राक्लोराइड भी जो है ये होता है, इसके अलावा मेथिल ब्रोमाइड होता है, हेलोन्स होते हैं, मिथाइल क्लोरोफॉर्म होता है, इत्यादि होते हैं। तो मीथेन जो है वो ओजोन डिप्लीशन सब्सटेंस नहीं है, यानी कि ओजोन को क्षय नहीं करता है। कौन सा रासायनिक पदार्थ शरीर में तरल संतुलन को, ये पोटेशियम जो है हमारा हृदय के भी काम करता है, हृदय की मांसपेशियों को भी, और जो हमारे शरीर में संतुलन बना रखता है। देखिए आपको एक जानकर बहुत ज़्यादा आश्चर्य होगा कि नमक जो होता है हमारा सॉल्ट एन ए सी एल जो होता है, उसके अलावा एम जी सी एल की भी जरूरत होती है, मैग्नीशियम की भी जरूरत होती है हमें। मैग्नीशियम अगर आपकी बॉडी में कम हो जाएगा तो आप खड़े नहीं हो पाएंगे, आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं हो रहा होगा, आप इसको गूगल करके सर्च करो कि अगर मैग्नीशियम आपकी बॉडी में कम हो जाए, एक निश्चित लिमिट जो उसकी होती है, एक रेशियो होता है, उससे अगर कम हो जाता है तो आप खड़े नहीं हो पाएंगे, एक लेम जैसी मतलब एक लंगड़े जैसी स्थिति हो जाएगी, गिर जाओगे हर जगह से। अगला आता है रक्त का थक्का। रक्त का थक्का हमारा विटामिन के से जमता है, ये तो बच्चा बच्चा इस समझ आता है, बहुत ही इसमें एक प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन होता है, ठीक है, जिससे ब्लड क्लॉटिंग होती है। अगला आता है विटामिन सी का जो रासायनिक नाम क्या है, एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है, ठीक है, स्कर्वी इससे रोग होता है, ठीक है। उसके बाद आपका थायमिन जो है वो बी का नाम है, टार्टरिक एसिड डिफरेंट चीज़ है। दालें किसका अच्छा स्रोत है? सबसे अच्छा स्रोत है प्रोटीन का। किण्वन प्रक्रिया द्वारा उत्पादित पहला विटामिन कौन सा है? विटामिन सी, ठीक है। आप देखो दूध से दही देखो ना, दूध खट्टा नहीं होता है, दही खट्टी हो जाती है, तो सिंपल सी बात है, समझने के लिए वो सबसे अच्छी बात है कि विटामिन सी से होता है। फिर विटामिन ई का होता है आपका टोकोफेरॉल। विटामिन ई का जो साइंटिफिक नेम होता है टोकोफेरॉल। इससे क्या होता है कि आप बूढ़े होने की समस्या, बांझपन या फिर जननांगों में कुछ दिक्कत, ये विटामिन ई से होता है। तो बादाम में पाया जाता है विटामिन ई, रेड मीट में भी शायद पाया जाता है, एग्जैक्टली मुझे क्लियर नहीं है। कृत्रिम वर्षा के लिए प्रयुक्त किया जाता है, तो कृत्रिम वर्षा के लिए आपका सिल्वर आयोडाइड, सॉरी सिल्वर आयोडाइड जो है प्रयुक्त किया जाता है आर्टिफिशियल रेन के लिए। ये चाइना में मुख्यतः बहुत ज़्यादा फेमस है, जो एरिड रीजन्स है चाइना के, ठीक है। एरिड मतलब कि जो शुष्क क्षेत्र है चाइना के, वहाँ पर या तो जेट के थ्रू, जैसे जेट के थ्रू, जैसे जेट उड़ता है तो जेट में ऐसा समझ लीजिए कि उसमें कुछ दोनों साइड से जैसे रॉकेट लॉन्चर लगाते थे ना, उसी तरीके से कुछ ऐसा लगा देते हैं कि सिल्वर आयोडाइड जो है लेकर के वो उड़े, उसका धुआँ बनाए, और धुआँ बनाने के बाद थोड़ी देर बाद प्रिसिपिटेशन होता है, मतलब कि बस ये जानिए कि जो भी वाष्पकण होते हैं वो घुल करके जुड़ करके आपस में और वो कृत्रिम वर्षा के लिए रिस्पॉन्सिबल हो जाते हैं। फिर कह रहा है कैरेट सोना में 24 कैरेट होना चाहिए। 24 कैरेट सोना में चांदी या अन्य तत्व धातु का कितना प्रतिशत होगा? सिंपल सी बात है कि 24 कैरेट हम लोग बोलते हैं 100%, ठीक है। तो अगर यहीं से रेशियो निकाल लेंगे तो ये सॉरी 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 18 कैरेट सोना ये दिया हुआ है, ठीक है। तो 18 कैरेट का अगर हम लोग देखेंगे तो हम लोग पता चलेंगे 75% कितना है गोल्ड है, तो 25% जो है अदर चीज़ें हैं, जैसे चांदी या इत्यादि चीज़ें, ठीक है। पोटेशियम ब्रोमाइड का प्रयोग किया जाता है, पोटेशियम ब्रोमाइड का प्रयोग जो है फोटोग्राफी में किया जाता है। इसके अलावा पोटेशियम का ही कोई ब्रोमाइड है जिसका उपयोग हम लोग ब्रेड या इस तरह की चीज़ों के परिरक्षण में भी करते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में कौन सा विकल्प लेड का विकल्प है? तो लेड को पीबी यानी कि प्लम्बम से दिखाया जाता है, प्लम्बम, ये पीबी यानी कि प्लम्बम होता है, ठीक है। हास्य गैस क्या है? हास्य गैस तो एन, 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 एन टू ओ होता है। नाइट्रस ऑक्साइड को हास्य गैस कहते हैं, लाफिंग गैस भी इसको कहते हैं इंग्लिश में कभी कभी, लाफिंग गैस, ठीक है। अगला है प्याज की गंध किसके कारण होती है? सल्फर के यौगिकों के नाते प्याज की गंध होती है। नमक को बर्फ के साथ मिलाने पर हिमांक घट जाता है, यानी कि ऐसा समझिए कि जैसे मान लीजिए बर्फ़ है, ठीक है, तो बर्फ़ आपकी पानी बन जाएगी या पानी जो है वो बर्फ़ बन जाएगा, ऐसा समझिए पानी जो है वो बर्फ़ बन जाएगा, तो इसी को बोलते हैं हिमांक, यानी कि फ्रीजिंग। किसी चीज़ का जम जाना हिमांक है, पानी का बर्फ़ बन जाना हिमांक है। अगर आप इसमें पानी थोड़ा नमक डाल दोगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, हिमांक क्या हो जाएगा, घट जाएगा। फिर कह रहा है कि जब जल जमता है इसका घनत्व, तो जल का अगर डेंसिटी का ग्राफ बनाए तो कुछ ऐसा होता है, ठीक है, यानी कि डेंसिटी जो है धीरे धीरे जमने के साथ बढ़ रही है और फिर घट रही है, ठीक। तो ज़ीरो डिग्री अगर यहाँ है, सपोज करिए ज़ीरो डिग्री यहाँ है, ये चार डिग्री होता है और ये उससे अधिक डिग्री, कोई छः डिग्री आठ डिग्री कुछ भी मान लीजिए, ठीक है। तो जल जैसे जैसे ये डेंसिटी दिखाई है, रो से दिखा रहा हूँ मैं, ठीक है, ये टेम्परेचर दिखा रहा हूँ यहाँ पर। तो जैसे जैसे टेम्परेचर आपका कम हो रहा है, इधर जैसे जैसे आप आ रहे हैं ग्राफ में देखिए, इस पर चलिए, ग्राफ में जैसे जैसे कम आ रहा है आपकी डेंसिटी बढ़ती जा रही है और इस समय मैक्सिमम डेंसिटी पा रही है चार डिग्री सेंटीग्रेड पे, इसका ऑप्शन चार हो जाएगा। और तो क्या होता है घनत्व, तो क्या हो रहा है, जब जीरो डिग्री के नज़दीक आ रहा है तो घनत्व तो घट रहा है, ठीक है। अगला प्रश्न आता है पंचायती राज संस्था नहीं है तो ग्राम सभा, ग्राम पंचायत और न्याय पंचायत, जो कि बलवंत राय मेहता कमेटी ने दिया था, थ्री टीयर सिस्टम दिया था, three tier system, three tier system दिया था, त्रिस्तरीय पंचायत, त्रिस्तरीय पंचायत दिया था, तो ग्राम सहकारी संस्था जो है ये ऑप्शन रॉन्ग आंसर है। फिर आता है कि किसी ग्राम पंचायत द्वारा उप प्रधान को पद से हटाने पर, ठीक है, हटाने के लिए भैया दो तिहाई जो है बहुमत चाहिए होता है किसी प्रधान उप प्रधान को हटाने के लिए। त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली के संस्था अभी मैंने बताया बलवंत राय मेहता ने जी ने दी थी। उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या हुआ था, तो उन्नीस सौ इक्यानवे में एलपीजी हुआ था, याद रखिए एलपीजी सिलेंडर नहीं है, यह आता है आपका लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, यानी कि उदारीकरण, प्राइवेटाइजेशन का निजीकरण और ग्लोबलाइजेशन का वैश्वीकरण हुआ था, औद्योगिकरण नहीं हुआ था। आज आज़ाद, चंद्रशेखर आज़ाद जो मुठभेड़ में कहाँ शहीद हुए थे? तो देखिए पैदा हुए थे आपके महाराष्ट्र एमपी में, सॉरी सॉरी एमपी में पैदा हुए थे और डेथ हुई थी इनकी इलाहाबाद में हुई थी, ठीक है। तो पार्क है इनके नाम पे, अल्फ्रेड पार्क है, जहाँ पे इन्होंने लास्ट गोली खुद को मार ली थी। मृदा में उपस्थित जल की कुल मात्रा को कहते हैं, तो मृदा में उपस्थित जल की कुल मात्रा को होलार्ड कहते हैं। वह प्रजाति जिसका प्रभाव पारिस्थितिक तंत्र पर समुदाय समुदाय पर क्रांतिकारी और प्रभावकारी होता है उसे कहते हैं की स्टोन प्रजाति। की स्टोन प्रजाति ऐसी प्रजाति है जो कि जहाँ पे उग गई, सपोज करिए ये की स्टोन एक प्रजाति है जिसके आसपास छोटी छोटी घास फूस है, तो की स्टोन प्रजाति अगर उग गई तो इसको सबको तबाह करके रख देगी और खुद उग जाएगी, ठीक है। तो क्रांतिकारी प्रभाव करेगी, ठीक है, तो इसे की स्टोन प्रजाति कहते हैं। आशा करते हैं कि आप लोग को टेस्ट का एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा। मैंने दो पार्ट में <clears throat> मैंने दो पार्ट में पार्ट वन में मैंने चार सब्जेक्ट डिस्कस किए हैं। पहला बाल विकास डिस्कस किया है, दूसरा मैंने डिस्कस किया है हिंदी, तीसरा डिस्कस किया है इंग्लिश और चौथा डिस्कस किया है संस्कृत। और ये दूसरा पार्ट था जिसमें मैंने मैथ और उसके साथ साथ ईवीएस को डिस्कस कर दिया। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। जो भी आपके दोस्त हैं, सगे संबंधी हैं, जो भी टीईटी की परीक्षा है, सुपर टीईटी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन्हें आप बताइए कि टीईटी हिंदी द्वारा, जो कि UPSC हिंदी का एक पार्ट है, टीईटी हिंदी जो है वो UPSC हिंदी का एक पार्ट है जिसने टेस्ट सीरीज स्टार्ट की है, जो कि टेट और सुपर टेट दोनों में ही लाभदायक है। इसके अलावा आप रीट, एमपी टीईटी या जिस तरह के भी परीक्षा से संबंधित एग्जाम देते हैं, अध्यापक परीक्षा से संबंधित एग्जाम देते हैं, तो आप बिल्कुल इसे Join करें। इस टेस्ट सीरीज का प्राइस है दो सौ रुपये और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में स्प्रेड करें। यदि आप लेट हो गए तो कोई घबराने की बात नहीं, आपको पीडीएफ और वीडियो सोल्यूशन बिल्कुल प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो चलिए इसी के साथ हम लोग अपना डिस्कशन खत्म करते हैं, मिलते हैं हम लोग अगले टेस्ट।